गुड मॉर्निंग बच्चों, क्या हाल, क्या हाल चाल बच्चों, बोलो। गुड मॉर्निंग बेटा, मेरी आवाज आ रही है आपको? मेरी आवाज आ रही है बच्चा लोग, बताओ जल्दी से। अभिषेक यादव, सुमन कुमारी, अनुराधा बायो, शिवानी यादव, आवाज आ रही है बेटा, बोलो। वेरी गुड। आज हम लोग किसके लिए आए हैं? सबसे पहले हम लोग बात करते हैं अपने मुहिम की, जिसमें हमारे सिंह सर का एक मुहिम है कि अब पढ़ने का अधिकार सबको और डॉक्टर बनने का भी अधिकार सबको। इसके अंतर्गत हम लोग काम कर रहे हैं, एक मुहिम चलाई हुई है जिसके पास साधन है वो भी पढ़ सकता है और जिसके पास नहीं है वो भी पढ़ सकता है। इसके अंतर्गत हम ये काम भी कर रहे हैं कि रैंक बूस्टर टेस्ट सीरीज के दौरान हम इस सारे मुहिम को आगे बढ़ा रहे हैं और डेली हम लोग एक चैप्टर को आगे लेकर चल रहे हैं आपके पीवाईक्यूज के साथ। और आप इस बात के बारे में याद रखें कि आपके सिर्फ 130 दिन बचे हुए हैं आपके NEET के एग्जाम के, और इस NEET के एग्जाम के लिए आपको और वेल प्रिपेयर होना है। आप लगे रहिए, हम आपके साथ बहुत अच्छे से लगे हुए हैं। दूसरी बात, आप सोचिए कि इस 130 दिन में आप जितने ज़्यादा से ज़्यादा, अ, रिवाइज कर लेंगे, टेस्ट पेपर दे लेंगे, और यकीन मानिए कि पूरे इंडिया में इतना कोई भी नहीं है। 130 दिन में अभी तक बचे हुए 70 टेस्ट हम लोग करा रहे हैं, और हम लोग उसका डिस्कशन से लेकर उसके मतलब जो है ना सुपर रैंकर बूस्ट, हम क्या कहें, रिवीजन से लेकर सारे काम हम लोग कर रहे हैं। ठीक है, तो ये वाली जो टेस्ट सीरीज भी है वो आपको इस टाइम स्पेशल एक ऑफर में भी मिल रही है 399 की। आप लोग जल्दी से ज्वाइन भी करें और अपने तैयारी के, तैयारी को बूस्ट करें। ठीक है बच्चा लोग, आज हम लोग क्या करने वाले हैं, आज हम लोगों के पास है plant kingdom. ठीक है, आज हम लोगों के पास क्या है, plant kingdom, और plant kingdom वाला चैप्टर हम लोग रिवाइज करने वाले हैं। एक बार देखने वाले हैं सारी चीजें plant kingdom की, जिसके अंतर्गत हम देखेंगे कि जितनी भी बातें आपकी एल्गी से लेकर जिम्नोस्पर्म एंजियोस्पर्म तक जो भी हैं वो सारी बातें, लेकिन हम लोग मेन पॉइंट्स पर चलना चाहते हैं, क्योंकि लाइन बाय लाइन का मतलब तो ये भी है कि भाई मेन पॉइंट जहाँ से आ रहा है क्वेश्चन, और उसके लिए हम सब लोगों ने एक एफर्ट किया है, और स्पेशली हमारे सेलेक्टेड स्टूडेंट ने और सिंह सर ने और हम लोगों ने मिलकर एक अच्छी सी बुकलेट को डिजाइन किया है जिसमें क्वेश्चंस आ रहे हैं और उसी पर बेस्ड क्वेश्चन आ रहे हैं। हम लोगों ने ये भी देखा है वहाँ पर अंतर्गत, हमने वहाँ पर ये भी देखा हुआ है और इस बात का भी पूरा ख्याल रखा है कि क्वेश्चन कहाँ से बन रहा है और वहाँ पर किस पेज से किस ईयर में क्या क्वेश्चन आया है। आप इस बात को भी देखें। यहाँ पर हम लोग अब रिवीजन का जो प्लान करेंगे वो इन्हीं पॉइंट्स के इर्द गिर्द सारी बातों को मतलब पूछते हुए बताते हुए चलेंगे, जिससे आपका पूरा चैप्टर टिप पर हो। और यकीन मानना, इन पॉइंट्स के बाहर एक सिंगल क्वेश्चन बाहर नहीं आने वाला है। आप इस बात का भरोसा रखें और एग्जाम के बाद एक एक क्वेश्चन यहां से मैं दिखाऊंगा भी। बाकी आप टेंशन ना लें। बाकी हम लोग शुरू करने वाले हैं आज, और आज हम लोगों का जो चैप्टर है उसका नाम है PLANT KINGDOM। अब PLANT KINGDOM की ये बुकलेट हमने खोल के रखी, हम देखो लेकर भी आए, इस बुकलेट को हम लेकर भी आए PLANT KINGDOM की, और इसी बुकलेट के थ्रू हम लोग आगे चलने वाले हैं, ठीक है। लेकिन हम लोग कोई भी ऐसा पॉइंट नहीं छोड़ेंगे जो आपको दिक्कत करे। आपको सारे पॉइंट्स बताने हैं और उन सारे पॉइंट्स के अंतर्गत हम सारे काम करेंगे और हमारा चैप्टर भी रिवाइज होगा, और कल इसके पीवाईक्यूज करेंगे हम लोग, ठीक है बेटा। चलो आज हम लोग बात करने वाले हैं सबसे पहले PLANT KINGDOM की जब शुरुआत होती तो आपको याद है कि बेंथम एंड हुकर के द्वारा आपके PLANT KINGDOM को क्लासीफाई किया गया है कि विद इन PLANT KINGDOM कैसे हम चीजों को क्लासीफाई करें, एंजियोस्पर्म के अंदर कैसे चीजों को क्लासीफाई करें, ब्रायोफाइट्स के अंदर चीजों को कैसे क्लासीफाई करें, कैसे हम PLANT KINGDOM के अंदर प्लांट्स को कैसे क्लासीफाई किए करें। इस बात को बताने के लिए सबसे पहले इस बात को समझाने के लिए कुछ सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन दिए गए, जिसमें तीन तरह के सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन थे: artificial system of classification, natural और फाइलोजेनेटिक। हम आपसे कहें आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन दिया था लीनियस ने, और लीनियस ने सुपरफिशियल मॉर्फोलॉजिकल करेक्टर लिए थे। और अब आर्टिफिशियल सिस्टम में एक ऐसा किया गया कि कुछ करेक्टर्स को लेकर जब प्लांट्स को क्लासिफाई किया गया तो उसमें एक प्रॉब्लम आ गई कि भाई वो जो अनरिलेटेड स्पीसीज भी थे, अनरिलेटेड प्लांट्स भी थे, कुछ करेक्टर के बेस पर वो भी ग्रुप में आ गए। जब ऐसे ग्रुप जिसमें अनरिलेटेड भी साथ हैं तो सिस्टम नेचुरल अपीयर ना होकर आर्टिफिशियल अपीयर होने लगा। और हमने आपसे कहा उस करेक्टर में, उन कुछ करेक्टर्स में क्या था, उन कुछ करेक्टर्स में आपके पास था कि भाई मॉर्फोलॉजिकल करेक्टर और उसमें वेजिटेटिव करेक्टर के साथ साथ हमने एंड्रोसियम स्ट्रक्चर को भी ले लिए। और यहां पर हम आपसे ये बोले कि भाई यहां पर आपको एक गलती कर दी है आपके लीनियस साहब कि उन्होंने जनरल जो आपके वेजिटेटिव करेक्टर हैं और रिप्रोडक्टिव करेक्टर को इक्वल वेटेज दे दिया, जो कि नहीं दिया जाना चाहिए था, क्योंकि वेजिटेटिव करेक्टर जो होते हैं वो एनवायरमेंटल स्ट्रेस के दौरान या एनवायरमेंट से जल्दी अफेक्ट हो जाते हैं। तो ये आपका आर्टिफिशियल सिस्टम था। तो आर्टिफिशियल सिस्टम में हम कैसे मूव कर रहे हैं, देखिए हम लोग बात करते हैं कि भाई आर्टिफिशियल सिस्टम किसने दिया। तो देखो यहां पर आर्टिफिशियल सिस्टम दिया है किसने, तो हम लोग चलते हैं, ये देखो Artificial system given by Linnaeus. सबसे पहली बात आप देखो यहाँ पर, यहाँ पर मेन बात इक्वल वेटेज दिया वेजिटेटिव एंड सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स को, और जो कि एक्सेप्टेबल नहीं है। और यहाँ पर वेजिटेटिव कैरेक्टर्स होते हैं मोर इजिली अफेक्टेड हो जाते हैं एनवायरनमेंट से। ये बड़ी बात है, यहाँ पर बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पर आती है, इस पर क्वेश्चन आता है। तो आर्टिफिशियल सिस्टम किसने दिया? लीनियस ने दिया। और कौन सा इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसकी बात कर ली हम लोगों ने। फिर बाद में नेचुरल क्लासिफिकेशन ऑफ सिस्टम। अब देखो नेचुरल सिस्टम की जब बात की गई तो भाई जो प्रॉब्लम आर्टिफिशियल में आई वो नेचुरल में ना आए। तो नेचुरल में नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम दिया है बेंथम एंड हुकर ने, और लिखा हुआ है सर एनसीईआरटी से करवाइए, बुकलेट में बहुत पॉइंट्स नहीं है। बेटा एनसीईआरटी पर ही हम चल रहे हैं, ये एनसीईआरटी को भी हम दिखा देंगे, पहले एक बार पॉइंट्स को हम देख लें फिर हम एनसीईआरटी पर भी चलने वाले हैं, परेशान बिल्कुल मत होइए, हम एनसीईआरटी पर भी लेकर चलेंगे। जैसे ही हम यहाँ पर सिस्टम खत्म कर देंगे हम एनसीईआरटी पर पहुँच जाएँगे, बाकी टेंशन ना लो, हम एक बार करा रहे हैं, आप देखते जाओ। आगे चलो देखो, हमने कहा नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन किसने दिया, तो वो दिया था जोसेफ बैंथम ने और डाल्टन हुकर ने। और ये किस बात पर बेस्ड था? Based on natural affinity among the organism and consider not only external feature. इन्होंने एक्सटर्नल फीचर को ही नहीं लिया, इन्होंने इंटरनल फीचर को भी लिया। इस इंटरनल फीचर में क्या कौन से फीचर थे? अल्ट्रा स्ट्रक्चर था, एम्ब्रियोलॉजी था, हमने कहा फाइटोकेमिस्ट्री था, ये सारे फीचर्स भी उन्होंने लिए। और हमने आपसे ये कहा कि भाई आपको दो तरह के सिस्टम हो गए, एक नेचुरल एक आर्टिफिशियल, तीसरा system is called phylogenetic. Phylogenetic की बात अगर तुमसे की जाए तो फाइलोजेनेटिक की बात समझना आगे कि भाई यहाँ पर फाइलोजेनेटिक सिस्टम की हम बात कर लेते हैं। देखो फाइलोजेनेटिक सिस्टम एक्चुअली दिया था एंगलर एंड प्रेंटल ने। उन्होंने इस बात को जोर दिया कि जब भी किसी ग्रुप में दो प्लांट्स को रखो तो इस बात का ख्याल रखो कि उसमें उनके एंसेस्टर सेम आ जाएँ। मतलब आपका फाइलोजेनेटिक रिलेशन जो आपका सिस्टम है वो बेस्ड होता है इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप पर, और इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप पर बेस्ड फाइलोजेनेटिक आपका जो सिस्टम है उसने इस बात का भी एक हिसाब बना दिया कि अगर कोई दो स्पीसीज एक साथ इवॉल्व हुई हैं तो उनकी पोजीशन भी हम आसानी से हम आसपास रख सकते थे in the case of classification. तो आप यहाँ पर समझें कि सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन तीन, पहला आर्टिफिशियल, दूसरा नेचुरल, तीसरा फाइलोजेनेटिक। आपके आर्टिफिशियल की बात करी जाए तो गिवन बाय लीनियस, और नेचुरल की बात की जाए बेंथम एंड हुकर, और तीसरा जो है वो आपका सिस्टम था फाइलोजेनेटिक। आप फाइलोजेनेटिक सिस्टम बेस्ड ऑन आपसे पूछा जाए तो आंसर होता है कि फाइलोजेनेटिक जो सिस्टम है वो बेस्ड है आपके इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप पर, जबकि ज्यादा करेक्टर को लेकर क्लासिफिकेशन किया गया बेंथम एंड हुकर के द्वारा आपका वो है नेचुरल, और आर्टिफिशियल में आपका लिया गया सिर्फ vegetative character, superficial morphological character को लेकर क्लासिफिकेशन किया था। लेकिन प्रॉब्लम उसमें यह थी कि भाई अनरिलेटेड भी ऐसे साथ आ जा रहे थे जिससे सिस्टम कैसा अपीयर हो रहा था, आर्टिफिशियल। चलो अब हम आपसे यहां पर बात कर रहे हैं कि भाई एक एक पैरा पढ़ते जाए, हम एनसीईआरटी में दिखा देंगे, टेंशन बिल्कुल नहीं लेना। आगे हम लोगों ने बात की कि भाई अगर कोई हमारे पास सपोर्टिंग फॉसिल्स नहीं मिले तो हम क्या कर सकते हैं, किसी और तरीके को भी इवोल्यू आपके इस क्लासिफिकेशन में हेल्प ले सकते हैं, तो बिल्कुल ले सकते हैं। आपके यहां पर तीन तरीके और बताए हैं, एक है न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी, एक है कीमो टेक्सोनॉमी और एक आपकी साइटो टेक्सोनॉमी भी है। न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी में क्या किया गया, सारे करेक्टर्स को नोट किया गया और नोट करने के बाद उन्हें इक्वल वेटेज देकर और एक कंप्यूटर प्रोग्राम बनाया और उसमें एक साथ हमने हजारों करेक्टर्स को एनालाइज कर लिया, जो कोड मैच कर रहे थे उन्हें उठाकर एक ग्रुप में रख दिया। ऐसे हम लोगों ने न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी की। कीमो टेक्सोनॉमी से पहले साइटोटैक्सोनॉमी की बात करते हैं तो साइटोटैक्सोनॉमी का बेस वो बना कि हमने ये बात करी कि भाई ऐसा कोई सेलुलर स्ट्रक्चर है जिसके बेस पर हम स्पीसीज बाय क्लासिफिकेशन कर सकते हैं, तो सोचा गया यस है, न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम स्पीसीज वाइज वेरी नहीं करते, मतलब एक स्पीसीज में वेरी नहीं करेंगे, दो डिफरेंट स्पीसीज के बीच में वेरी करते हैं। हमने कहा क्रोमोसोम ही सिर्फ वेरी नहीं करते, नंबर ऑफ क्रोमोसोम भी वेरी करते हैं, स्ट्रक्चर ऑफ क्रोमोसोम भी वेरी करते हैं और उनका बिहेवियर भी वेरी करता है। तो इसी को बेस बनाकर हम लोगों ने क्या किया, साइटोटैक्सोनॉमी और क्लासिफिकेशन में हेल्प ली। तीसरी टेक्सोनॉमी है उसे हम कहते हैं chemotaxonomy. Taxonomy on the base of basis of chemicals. ऐसे केमिकल्स का यूज किया गया जो प्लांट्स के स्पेसिफिक थे और उनके बेस पर हम टेक्सोनॉमी कर पाए। जैसे कि हमने आपसे कहा, जैसे कैफीन एक स्पेसिफिक आपके प्लांट में मिलेगा, जैसे निकोटीन अलग स्पेसिफिक प्लांट में मिलेगा। मतलब हम ये कह रहे हैं सेकेंडरी मेटाबोलाइट के बेस पर अगर मैंने टेक्सोनॉमी किया है, केमिकल्स के बेस पर टेक्सोनॉमी किया है, तो हम उसे कह सकते हैं कीमोटैक्सोनॉमी। तो हमने तीन सिस्टम बताए और तीन टेक्सोनॉमी बताई। तीन सिस्टम में नेचुरल आपका आर्टिफिशियल, नेचुरल और फाइलोजेनेटिक, और उसके बाद तीन हमने आपको बताए हैं कि भाई टेक्सोनॉमी, पहला आपको बोला न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी, कंप्यूटर डेटाबेस का यूज करेंगे। दूसरा हमने कहा साइटोटैक्सोनॉमी, जिसमें हम क्रोमोसोम के नंबर, स्ट्रक्चर और बिहेवियर को ट्रीट करेंगे। और तीसरा स्पेसिफिक केमिकल के बेस पर टेक्सोनॉमी करेंगे।
आप देखो यहाँ पर एक बार यहाँ पर देखते हैं न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी की बात करी गई है कि सारे ऑल ऑब्जर्वेबल करेक्टर लिए, सबको ईच करेक्टर को इक्वल इंपॉर्टेंस दी और वहां पर हंड्रेड ऑफ करेक्टर्स को एक बार में कंसीडर कर लिया और कंप्यूटर बेस्ड प्रोग्राम पर हम लोगों ने डील कर लिया। आगे चले तो देखो लिखा हुआ है साइटोटैक्सोनॉमी। साइटोटैक्सोनॉमी के लिए लिखा हुआ है बेस्ड ऑन साइटोलॉजिकल इंफॉर्मेशन, जैसे कि chromosome number, chromosome structure and behaviour. अगला लिखा हुआ है यहां पर कीमोटैक्सोनॉमी, यूजेस केमिकल, हमने केमिकल को यूज किया constituent of the plant to resolve confusions. हमने क्या किया, सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स को यहां पर यूज किया, स्पेसिफिक केमिकल्स। और फिर बाद में यहां पर लिखा हुआ at the present phylogenetic classification, phylogenetic classification system based on evolutionary relationship और between the various organism are acceptable. आप इस बात में शुरुआत में इस बात को देख पाए, एनसीईआरटी में मैं दिखा दे रहा हूं और एनसीईआरटी पर हम लोग पहुंच रहे हैं। तो एनसीईआरटी पे जब हम लोग पहुंचे तो सबसे पहले आपके पास क्या लिखा हुआ है, तो सबसे पहले आपके पास जो हेडिंग बनी हुई है उसका नाम है नेचुरल क्लासिफिकेशन। और नेचुरल क्लासिफिकेशन से पहले आपका आर्टिफिशियल लिखा हुआ है। आर्टिफिशियल किसने दिया, सारी बातें हो गई, लीनियस ने दिया है। वेजिटेटिव कैरेक्टर पर मेनली बेस्ड है और एंड्रूसियम के स्ट्रक्चर पर भी उन्होंने स्टडी किया था। फिर बाद में लिखा हुआ है कि भैया closely related species based on few characteristic. हमने आपसे यह भी कहा है कि आर्टिफिशियल गिव इक्वल वेटेज दिया वेजिटेटिव और सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स को, जो कि एक्सेप्टेबल नहीं है, क्योंकि वेजिटेटिव कैरेक्टर्स जो होते हैं मोर इजिली अफेक्टेड हो जाते हैं एनवायरनमेंट से। फिर देखो नेचुरल सिस्टम क्लासिफिकेशन दिया था आपके बैंथम एंड हुकर ने, और बैंथम एंड हुकर ने बताया कि भैया यहां पर, यहां पर एक्सटर्नल फीचर के साथ साथ हम लोग क्या ले रहे हैं, not only external feature but also internal feature, जैसे कि ultra structures, anatomy, embryology, phytochemistry, such as classification flowering plant दिया था जॉर्ज बैंथम एंड डाल्टन हुकर ने। फिर उसके बाद आप देखो 2009 में क्वेश्चन आया हुआ है, 2009 phylogenetic classification system based on evolutionary relationship. इस बात का ख्याल रखा जाए कि दो प्लांट जब एक ग्रुप में रखे जाएं तो उनके एंसेस्टर सेम हो। आप देखो यहां पर आगे देखो हमने कहा कि भाई यहीं पर आगे देखो न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी, अभी मैंने बताया कि सारे कैरेक्टर्स को क्या किया गया, सारे कैरेक्टर्स को इक्वल वेटेज देकर काउंट किया गया और कंप्यूटर बेस्ड प्रोग्राम में सैकड़ों कैरेक्टर्स को एक साथ एनालाइज कर लिया। ह्यूमन यार, हम लोग बात करें अपनी, तो हम लोग इतने ज्यादा कैरेक्टर्स को एक बार में ऑब्जर्व नहीं कर सकते जितना हमारा काम कंप्यूटर कर सकता है, और आज के जमाने में कंप्यूटर का हम यूज तो कर ही रहे हैं। तो हम लोगों ने टेक्सोनॉमी में भी किया है। फिर हम लोगों ने साइटोटैक्सोनॉमी के बारे में बात करी तो साइटोलॉजिकल इंफॉर्मेशन के बेस पर, जिसमें number, structure and behaviour of chromosome है। उसके अलावा आपके बात करी गई कीमोटॉक्सोनॉमी की, तो chemotaxonomy that use chemical constituent of the plant to resolve confusions and also by taxonomies these days. इन, इन दिनों हम लोग क्या यूज करना शुरू कर दिए, ये आपकी फाइलोजेनेटिक भी हम लोग यूज करना शुरू कर दिए। यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो जल्दी बताएं।
यहां तक किसी को प्रॉब्लम हो तो जल्दी बताएं बेटा, यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो बताएं जल्दी। आपको तीन तरह के, जल्दी से जवाब दें। वेरी गुड, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं हम लोग, और आगे हम लोगों के पास अगला टॉपिक है आपका एल्गी। एल्गी के बारे में देखो जब बात करें तो देखो मैं आपको यह बताना चाहता हूं बार बार कि जब हम एल्गी को यहां से पढ़ेंगे तो यहां पर आपको मेन पॉइंट समझ आ जाएंगे। आप इस बात को समझे। आपको अब इस टाइम जो है ना वो लाइन बाय लाइन का मतलब यह भी है कि किस लाइन से क्वेश्चन आ रहा है। आपको लाइन बाय लाइन का मतलब पर आप फिर से आप एक बड़ा सा पोथा इकट्ठा ना कर लें। आपके पास इस टाइम सेलेक्टिव चीजों की स्टडी होनी चाहिए, वो भी टू the point. हम आपको वो चीजें एनसीईआरटी में दिखा देंगे, आपका कॉन्फिडेंस बन जाएगा, लेकिन आपके लिए इन लाइनों के इंपॉर्टेंस अभी ज्यादा है। आप इस बात को समझें। आगे चलें, देखो क्या लिखा हुआ है। एल्गी क्लोरोफिल बेयरिंग प्लांट्स होते हैं। सबसे पहले अगर मैं किसी भी प्लांट ग्रुप को टैकल करूंगा तो पांच बातें बताऊंगा। पहली बात बताने वाला हूं उसके हैबिटाट के बारे में कि वो कहां रहता है। दूसरा मैं बताऊंगा उसके स्ट्रक्चर्स के बारे में कि वो किस स्ट्रक्चर में वेरी करता है। तीसरी मैं बताऊंगा उसके न्यूट्रिशन के बारे में, वो किस तरह से खाना लेता है। चौथा वो बताऊंगा कि वो अपनी जनसंख्या को कैसे बढ़ाता है, रिप्रोडक्शन का तरीका क्या है। और पांचवा तरीका हमारे पास मतलब टैकल करने का किसी भी ग्रुप का, उसकी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस अगर है तो, अगर है तो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की बात कर ली जाए तो अगर आपसे बात की जाए तो आप एल्गी की बात करते हैं, एल्गी शुरुआती प्लांट है। और अगर मैं आपसे एक बात कहूं तो एक बात को समझना बेटा कि किसी भी प-, मतलब प्लांट ग्रुप में जब भी आप एंटर करो तो आपको सबसे पहले हर प्लांट ग्रुप के जैसे ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नो, एनजीओ या फिर आपसे बात करी जाए, अ, एल्गी के एग्जाम्पल याद होने चाहिए। अगर आपने पहली सबसे पहला काम एग्जाम्पल याद किया तो आपकी आधी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि क्वेश्चन एग्जाम्पल पर बेस्ड आता है। एग्जाम्पल देकर वो करेक्टर पूछता है। आप लोग करेक्टर्स पढ़ते रहते हो, एग्जाम भूल जाते हो, एग्जाम्पल भूल जाते हो। जब एग्जाम्पल आता है तो जब एग्जाम्पल याद नहीं तो करेक्टर कैसे याद होंगे? तो आपको एग्जाम्पल याद होने चाहिए। जैसे कि एल्गी में ग्रीन एल्गी कौन सी है, ब्राउन एल्गी कौन सी है, रेड एल्गी कौन सी है, ब्रायोफाइट्स में लिवरवर्ट्स, मॉसेस में कौन आता है। फिर हमने कहा एंड आपके टेरिडोफाइट्स में टेरिडोफाइट्स के एग्जाम्पल क्या क्या हैं, उसमें डिफरेंट क्लासेस के भी एग्जाम्पल दिए हुए हैं। और फिर जिम्नोस्पर्म में एग्जाम्पल क्या आता है, साइकस किस में आता है, पाइनस किस में आता है, ये सारी बातें आपको पता होना चाहिए। तो उसके बाद एंजियोस्पर्म में जब भी एंटर करोगे तो उसके लिए सेपरेट चैप्टर है मॉर्फोलॉजी में, और वहां पर सोलेनेसी, फैबेसी, लिलिएसी, ब्रेसिकेसी, इन सब फैमिली के एग्जाम्पल बाद में दिए हुए हैं। हम चाहेंगे जिस तरह से plant kingdom के तुमने पहले एग्जाम्पल याद कर लिए हैं उसी तरीके से फैमिलीज के भी एग्जाम्पल पहले याद कर लो। क्वेश्चन बेटा इसी तरह से आएगा, आपको अगर एग्जाम्पल नहीं होगा तो आप ये चैप्टर कितना भी पढ़ लें खराब हो जाएंगे।
आपको जितना कह रहा हूं उतना कर लें। आगे देखो क्या लिखा हुआ है कि भैया यहां पर algae chlorophyll bearing simple plant है, तो सबसे पहले छोड़ो, सबसे पहले अगर ये कहा जाए कि एल्गी को पढ़ना है तो पहली बात कि भाई उनका स्ट्रक्चर कैसे वेरी करेगा, तो अगर मैं स्ट्रक्चर से पहले उनका हैबिटाट देख लेता हूं तो हमने कहा एल्गी मैराइन वाटर में भी रह लेते हैं, फ्रेश वाटर में भी रह लेते हैं। मैराइन वाटर की बात करी जाए तो वो मैराइन वाटर में आपके ब्रैकिश वाटर में भी रह लेते हैं, हॉट वाटर में भी रहते हैं, कोल्ड वाटर में भी रह लेते हैं। अगर मैराइन वाटर हॉट वाटर की बात करी जाए तो रेड एल्गी, कोल्ड वाटर की बात की जाए तो बताओ वो हो गया आपकी ब्राउन एल्गी। जबकि फ्रेश वाटर में मोस्टली पाए जाते हैं कौन से एल्गी, मोस्टली एल्गी पाए जाते हैं आपके जो शुरुआती एल्गी जिसका नाम है क्लोरोफाइसी, मतलब ग्रीन एल्गी। अगर मैं आपसे यहां पर बात करूं फ्रेश वाटर में आपके स्टेगनेंट वाटर में भी होंगे, रनिंग वाटर में भी होंगे। दूसरी बात यहां पर कहा गया कुछ ऐसे भी हैबिटाट हैं जहां पर एल्गी को देखा जा सकता है। कहीं पर भी मॉइस्ट जगह देखो तो वहां पर एल्गी ग्रो कर सकते हैं, जैसे कि मॉइस्ट स्टोन, मॉइस्ट वुड, और कहा जाए कि मॉइस्ट सॉइल, वो उसके अलावा भैया सोता हुआ स्लॉथ बियर के ऊपर भी एल्गी ग्रो कर जा रहे हैं। फिर कहा गया स्ट्रक्चर के बेस पर बताइए, तो देखो कभी भी किसी प्लांट ग्रुप के स्ट्रक्चर की बात की जाएगी तो दो बातें की जाएंगी। पहला उसका मेन स्ट्रक्चर खुद का क्या है, और दूसरा उसकी डिटेल। डिटेल में स्ट्रक्चर की बात करी जाएगी सेल के अंदर की डिटेल, जैसे कि उसमें पिगमेंट क्या है, उसमें फ्लैजिला क्या है, उसके सेल वॉल का डिपोजिशन क्या है, ये सारी बातें आपकी करी जाएंगी। तो अगर मैं सेलुलर स्ट्रक्चर्स की बात करूं तो एक्सटर्नल फीचर में एल्गी की बात करी जाए तो यूनिसेलुलर भी होते हैं, मल्टी सेलुलर भी होते हैं। मल्टी सेलुलर में फिलामेंटस हैं, कॉलोनियल हैं। लेकिन अगर तुमसे एक स्ट्रक्चर पूछा जाए कि बताइए एल्गी किस स्ट्रक्चर में ज्यादा वेरी करते हैं, मेन वेरी करते हैं, प्रोमिनेंटली वेरी करते हैं, तो हमने कहा वो करते हैं आपके फिलामेंटस में। ठीक है, हालांकि कॉलोनियल भी हैं, आपके फिलामेंटस भी हैं, ब्रांच भी हैं, खूब सारे ब्रांच भी हैं और कम ब्रांच भी हैं। जैसे कि आपको फियोफाइसी, आपको बात करी जाएगी ब्राउन एल्गी में कैल्प देखने को मिलेगा ओवर हंड्रेड मीटर्स, तो खूब सारे ब्रांच भी हैं। तो आपसे यहां पर बात करी जाए, आप बात हमारी सुनते जाएं और फिर हम आगे डील करेंगे इन सब चीजों से। हमने कहा सेलुलर स्ट्रक्चर में हम क्या जानना चाहेंगे, हम सेल वॉल के डिपोजिशन जानना चाहेंगे, सेल वॉल में क्या है। वैसे तो इन जनरल बात करी जाए तो सेल वॉल में कहा गया है एल्गी में गैलेक्टेंस होता है, मैनन्स होता है, कैल्शियम कार्बोनेट होता है, सेलुलोज होता है। लेकिन यहां पर हम एल्गी को डिफरेंट डिफरेंट क्लास में बांटेंगे तो हमें वो स्पेसिफिक केमिकल चाहिए जो इन्हें डिफरेंशिएट कर सके, जैसे कि एल्जिन, जैसे कि कैराजीन, जैसे कि पेक्टोज। तो ग्रीन एल्गी में सेलुलोज के साथ साथ पेक्टोज होगा, ब्राउन एल्गी में सेलुलोज के साथ साथ एल्जिन होगा, और रेड एल्गी में सेलुलोज के साथ साथ कैराजीन होगा। ये वाटर होल्डिंग कैपेसिटी रखने वाले केमिकल्स हैं, कभी-कभी इन्हें हाइड्रोकोलॉइड्स भी कहते हैं। हालांकि ऐसा एक ब्रायोफाइट भी हम लोग देखेंगे जिसका नाम स्फैग्नम होगा। आगे देखो हम लोगों ने बात करी न्यूट्रिशन की, तो ये ऑक्सीजनिक फोटोसिंथेसिस करते हैं, क्लोरोफिल ए पाया जाता है तो ऑक्सीजन को ऑक्सीजन को इवॉल्व करते हैं। रिप्रोडक्शन की बात करी जाए तो रिप्रोडक्शन वेजिटेटिव भी करते हैं, एसेक्सुअल भी करते हैं और सेक्सुअल भी करते हैं। वेजिटेटिव में चाहे कोई सी भी एल्गी हो, आंसर लगाना फ्रेगमेंटेशन। अगर मैं बात करूँ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में बनते हैं स्पोर्स, और स्पोर में मेन स्पोर इसका होता है जू स्पोर, मोटाइल स्पोर, लेकिन कुछ जगह पर आपको नॉन मोटाइल स्पोर, एप्लानो स्पोर भी देखने को मिलेगा। याद रखना फंजाई में एसेक्सुअल स्पोर प्रीडोमिनेंटली कोनिडिया पाया जाता है, लेकिन एल्गी में ये एसेक्सुअल स्पोर जू स्पोर होता है। जबकि रिप्रोडक्शन हम सेक्सुअल की बात करें तो गैमीट का फॉर्मेशन होता है, गैमीट का फ्यूजन होता है, जाइगोट बनता है, उसकी एम्ब्रियोलॉजी होती है। तो अगर मैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करूँ तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में बनने वाला गैमीट किस तरह का है, इस हिसाब पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को बांट देते हैं। जैसे बनने वाला गैमीट मॉर्फोलॉजी में और उसके मतलब जो है ना शेप में और साइज में सिमिलर है तो आइसोगैमीट बोल देते हैं। और ऐसे एल्गी जिनमें आइसोगैमीट बनेंगे तो उसमें रिप्रोडक्शन आइसोगैमस टाइप का होगा। अगर एनाइसोगैमीट बनेंगे मतलब हम यह कह रहे हैं कि मॉर्फोलॉजी में डिफरेंट होंगे, तो हमने कहा एनाइसोगैमीट होंगे। तो एनाइसोगैमीट में आपके पास क्या होने वाला है कि भाई यहाँ पर मॉर्फोलॉजी तो डिफरेंट है, लेकिन हमने आपसे कहा एनाइसोगैमीट जो होंगे वो मोटाइल होंगे या नॉन मोटाइल होंगे, ये हम लोग बात करेंगे अभी जब हम लोग, अ, ग्रुप्स में स्टडी करेंगे। और फिर हो गया ऊगैमीट्स। ऊगैमीट्स का मतलब साइज भी डिफरेंट है, शेप भी डिफरेंट है, फिजियोलॉजी तो डिफरेंट होने ही वाली है। तो हमने कहा आइसोगैमीट बने आइसोगैमस, एनाइसोगैमीट बने एनाइसोगैमस टाइप का रिप्रोडक्शन, और ऊगैमीट बने ऊगैमस टाइप का। फिर हम देखेंगे कि किसमें मोटाइल है किसमें नॉन मोटाइल है, आगे बात करेंगे। और फिर बाद में इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस एल्गी की। एल्गी की इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में सबसे पहले एक पॉइंट लिखा हुआ है कि लगभग 50% CO2 का फिक्सेशन एल्गी करते हैं। ऐसा ही एक पॉइंट प्रोटिस्टा में जाके डायटम्स के लिए लिखा हुआ है कि वो चीफ प्रोड्यूसर है, लेकिन डायटम्स भी तो पहले हम एल्गी में ही काउंट करते थे, लेकिन हम यहाँ पर एल्गी लेकर आए तो बोला जाए 50% मतलब यहाँ पर मैक्सिमम CO2 का हाफ ऑफ the CO2 fixation कौन कर रहा है, तो एल्गी कर रहा है, और एल्गी में भी कौन, फाइटोप्लैंक्टन्स। आगे अगर मैं तुमसे बात करूँ कि चूँकि ये ऑक्सीजनिक फोटोसिंथेसिस करते हैं तो वाटर में डिसॉल्व ऑक्सीजन का अमाउंट बढ़ा देते हैं। एल्गी की अगर और बात करें तो बहुत सारी एल्गी एज ए फूड के तौर पर यूज होती है, नाम उसका 70 स्पीसीज जो मोर देन स्पीसीज हैं वो फूड के तौर पर यूज करी जाती है। सारगासम, पोरफायरा और लेमिनेरिया उसमें इंपॉर्टेंट है। फिर हमने कहा हाइड्रोकोलॉइड्स की बात करी जाए तो हाइड्रोकोलॉइड्स में रेड एल्गी में कैराजीन है और आपकी ब्राउन एल्गी में एल्जिन है। उसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए कि भैया केमिकल के तौर पर कुछ और केमिकल मिलता है जो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस रखता है, यस बिल्कुल मिलता है, नाम है उसका सीवीड से मिलने वाला अगार। अगार को हम यूज करते हैं as a solidifying agent. Agar का हम यूज करते हैं बायोटेक्नोलॉजी में, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में, और अगार का यूज करते हैं हम आइसक्रीम या जेलीज बनाने में। तो आपको यहां पर कुछ इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है। तो आप एक तो अब जल्दी से हम लोग देखेंगे कि भाई हम लोगों ने यह देखा कि उनका हैबिटाट क्या हो सकता है, उनका स्ट्रक्चर कैसा हो सकता है, उनका न्यूट्रिशन कैसा हो सकता है, उनके रिप्रोडक्शन का तरीका क्या हो सकता है और इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस। ठीक, अब हम लोग जनरल बात को जब समझ गए हैं तो हम लोग अब बात करेंगे क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी और रोडोफाइसी को कैसे डिवाइड किया गया। तो क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी और रोडोफाइसी को छह पॉइंट पर डिवाइड किया गया है। बात को समझना बेटा, सबसे पहले हैबिटाट को लेकर डिवाइड किया गया है, फिर हैबिटाट को लेकर आगे जब बात की गई है तो हैबिटाट के बाद बात की गई है उसके सेल वॉल की, सेल वॉल के बाद उसके अंदर पाए जाने वाले पिगमेंट की, फिर उसके बाद फ्लैजिला की, फिर उसके बाद उनके स्ट्रक्चर्स की कि किस फॉर्म में है, और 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 उसके बाद रिप्रोडक्शन की बात करते हैं। ठीक है, तो हम लोग इसमें डिवाइड करें तो आगे चलते हैं, और आगे चलने पर हमारे पास क्या लिखा हुआ है, एल्गी जो होते हैं, एल्गी जो होते हैं chlorophyll bearing simple thalloid autotrophic structures होते हैं और ये वैरायटी ऑफ हैबिटाट्स में पाए जाते हैं। लिखा हुआ है फॉर्म्स एंड साइज ऑफ मतलब एल्गी हाईली वेरिएबल होता है, ये सिंगल सेल से लेकर हाईली ब्रांच तक होते हैं। कॉलोनियल भी हो सकते हैं जैसे कि एग्जांपल वॉल्वॉक्स है, फिलामेंटस भी हो सकते हैं जैसे कि यूलोथ्रिक्स और स्पाइरोगायरा। अगर देखो बात करी जाए ग्रीन एल्गी की, तो ग्रीन एल्गी में यूनिसेलुलर भी पाए जाएंगे, मल्टी सेलुलर भी पाए जाएंगे। ग्रीन एल्गी में ही आपको फिलामेंटस भी देखने को मिलेगा, आपको ब्रांच भी देखने को मिलेगा, आपको कॉलोनियल भी देखने को मिलेगा। ठीक है, लेकिन अगर मैं बात करूं आपके ब्राउन एल्गी की, तो ब्रांच में प्रोफ्यूजली लार्ज ब्रांच जैसे कि कैल्प और फियोफाइसी, मतलब अगर मैं ब्राउन एल्गी की बात करूं तो उसमें सिर्फ और सिर्फ मेनली जो स्ट्रक्चर पाया जाता है उसका नाम होगा आपका फिलामेंटस, और रेड एल्गी में भी फिलामेंटस एल्गी ही होते हैं। तो याद याद रखो ग्रीन एल्गी में आपके पास यूनिसेलुलर भी होंगे, मल्टी सेलुलर होंगे, लेकिन फियोफाइसी रोडोफाइसी में सिर्फ मल्टी सेलुलर होंगे। या अगर हम ग्रीन एल्गी की बात करें तो ग्रीन एल्गी में याद रखना कि आपके पास यूनिसेलुलर के बाद जो मल्टी सेलुलर होंगे वो कॉलोनियल भी हो सकते हैं, फिलामेंटस भी हो सकते हैं, लेकिन फियोफाइसी में मेनली फिलामेंटस होंगे, रोडोफाइसी में भी मेनली फिलामेंटस होंगे। आगे चलो देखो, आगे देखो यहां पर लिखा हुआ sexual reproduction in algae takes place through the fusion of gamete, और गैमीट कैन बी, मतलब गैमीट कैन बी की बात करी गई तो यहां पर कुछ पॉइंट गायब सा है, देखते हैं क्या लिखा हुआ है।
हाँ, गैमीट कैन भी हो सकते हैं आइसोगैमीट, एनाइसोगैमीट और ऊगैमीट। यहां पर आइसो हो सकते हैं, एनाइसो हो सकते हैं और ऊगैमीट हो सकते हैं। इसी के बेस पर आइसोगैमस और एनाइसोगैमस और ऊगैमस बात कर सकते हैं। At least half, half of the total CO2 fixation on earth is carried out by algae और थ्रू फोटोसिंथेसिस। या फोटोसिंथेसिस के through half of the photo, half of the मतलब CO2 का फिक्सेशन करते हैं। अब यहां पर आगे उन्होंने क्या बोला है, आगे यहां पर बोला हुआ है कि आइसोगैमस, एनाइसोगैमस और ऊगैमस। तो देखो आइसोगैमस, एनाइसोगैमस और ऊगैमस की जब भी बात करते हैं तो समझना बात को, आइसोगैमीट बनेगा तो आइसोगैमस, मॉर्फोलॉजी में साइज और शेप सेम होगा, फिजियोलॉजी चाहे आइसोगैमीट हो, एनाइसोगैमीट हो, ऊगैमीट हो, फिजियोलॉजी गैमीट्स की डिफरेंट होगी ही होगी, एक मेल गैमीट होगा, एक फीमेल गैमीट होगा, मॉर्फोलॉजी सेम भी हो सकती है और डिफरेंट भी हो सकती है। आप देखो यहां पर लिखा हुआ है आइसोगैमस की जब हम बात करते हैं तो वो फ्लैजिलेटेड भी हो सकते हैं, जैसे कि एग्जांपल आपका यूलोथ्रिक्स, और आके नॉन फ्लैजिलेटेड भी हो सकते हैं, जैसे कि एग्जांपल आपका स्पायरोगायरा। चाहे यूलोथ्रिक्स हो और चाहे स्पायरोगायरा हो, कैसे हैं ये? ग्रीन एल्गी हैं। ये कैसे एल्गी हैं? Green algae. Spirogyra भी कैसा एल्गी? Green algae. तो आपसे अगर एक बात पूछूं मैं कि आप मुझे बताइए कि भाई ग्रीन एल्गी में कौन से होते हैं मोटाइल, कौन होते हैं नॉन मोटाइल, तो नॉन मोटाइल और मोटाइल जो भी पाए जाते हैं वो आइसोगैमस में हैं। एक यूनिसेलुलर मोटाइल एल्गी का नाम क्लेमाइडोमोनास है। ऐसे ही आपकी unicellular non motile isogamous type का रिप्रोडक्शन रखने वाली एल्गी का नाम क्लोरेला है। ऐसे ही अगर मैं बात करूं कि आइसोगैमस टाइप की जो आपका रिप्रोडक्शन पाया जाता है और वो नॉन मोटाइल है तो उसका एग्जांपल होगा स्पाइरोगायरा, जबकि मोटाइल होगा तो यूलोथ्रिक्स, यूलोथ्रिक्स, क्लेमाइडोमोनास और क्लैडोफोरा नाम आता है। एनाइसोगैमस में आपके पास यूडोराइना और आपके ऊगैमस में नाम आता है वॉलवॉक्स का। आप यहां पर इस बात को समझें कि आइसो, एनाइसो और ऊगैमस टाइप का रिप्रोडक्शन आपका क्लोरोफाइसी में भी है, फियोफाइसी में भी है, लेकिन रोडोफाइसी में सिर्फ ऊगैमस टाइप का रिप्रोडक्शन पाया जाता है। अगर आपको यह बात समझ आती है तो यह भी आप बात को समझना कि सिर्फ ग्रीन एल्गी में ही आपको आइसो, एनाइसो और ऊ के एग्जाम्पल भी देने हैं, जिसमें ग्रीन एल्गी में आइसोगैमस में हमारे पास दो तरह के एग्जाम्पल आएंगे, एक मोटाइल और एक नॉन मोटाइल। नॉन मोटाइल में कौन आएगा? नॉन मोटाइल में आएगा स्पाइरोगायरा और क्लोरेला, स्पाइरोगायरा और क्लोरेला, जबकि मोटाइल में आएंगे क्लेमाइडोमोनास, आपके उसके अलावा यूलोथ्रिक्स और क्लैडोफोरा।
जबकि एनाइसोगैमस में यूडोरिना और ऊगैमस में नाम आएगा आपका वॉल्वॉक्स का। लेकिन in the case of Phaeophyceae iso, aniso और ऊगैमस तीनों तरह का पाया जाएगा, लेकिन ऊगैमस में जो नाम होगा उसका एग्जाम्पल होगा फ्यूकस। और रेड एल्गी में सिर्फ और सिर्फ आपके पास रिप्रोडक्शन जो देखने को मिलेगा वो होगा ऊगैमस। इसका मतलब सारे एग्जाम्पल जो हो गए आपके रेड एल्गी के जो दिए एनसीईआरटी में सब कैसे होंगे, ऊगैमस टाइप के। तो यहां पर साफ साफ लिखा हुआ है कि आइसोगैमस में यूलोथ्रिक्स और स्पाइरोगायरा आपका ग्रीन एल्गी हो गया, ये यूडोराइना भी ग्रीन एल्गी हो गया एनाइसोगैमस। और ऊमाइसिटीज मतलब ऊगैमस टाइप की बात करी जाए तो यहां पर, यहां पर लिखा हुआ male gamete smaller and motile, और जबकि फीमेल गैमीट कैसा होगा, लार्जर होगा और नॉन मोटाइल होगा। आगे देखो ऊगैमस टाइप की बात करी जाए तो वॉल्वॉक्स और फ्यूकस, वॉल्वॉक्स कैसा है, ग्रीन एल्गी है, और फ्यूकस कैसा है, ब्राउन एल्गी। ये आए हुए क्वेश्चन है बेटा, याद रखना, ये क्वेश्चन आए हुए हैं। और कॉलोनियल एल्गी का नाम है वॉल्वॉक्स, कॉलोनियल एल्गी का नाम क्या है, वॉल्वॉक्स। तो आप यहां पर इतने पॉइंट को अगर आप समझ पाते हैं तो अच्छी बात है। अगर आगे की तरफ चले तो आगे की तरफ हमारे पास एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए सबसे पहले हम लोग एक बार एनसीईआरटी पर मूव करने वाले हैं। एनसीईआरटी में आप देखो, एनसीईआरटी में जब भी हम मूव कर रहे हैं तो यहां पर देखो आइसोगैमस और एनाइसोगैमस और ऊगैमस की बात की गई। तो these gamete can be flagellated, और जैसा कि आपका यूलोथ्रिक्स फ्लैजिलेटेड है तो मोटाइल होगा, नॉन फ्लैजिलेटेड है तो इसका मतलब नॉन मोटाइल होगा, नॉन मोटाइल में स्पाइरोगायरा, और आपके मोटाइल में कौन है, यूलोथ्रिक्स। अब एनाइसोगैमस में एग्जाम्पल क्या दिया है, एनाइसोगैमस में एग्जाम्पल जो आपका दिया जाता है यहां पर यह देखते हैं कौन मोटाइल है कौन नॉन मोटाइल है। नॉन मोटाइल की बात करी जाए तो आपको फीमेल गैमीट देखने को मिलेगा और मोटाइल देखने को मिलेगा मेल गैमीट। आप आगे देखो ऊगैमस में एग्जाम्पल वॉल्वॉक्स है और फ्यूकस है। आगे चलें, आगे चलने के बाद आप देखो यहां पर कुछ स्ट्रक्चर्स दिए हुए हैं। इन स्ट्रक्चर्स को देखोगे तो पहला वाला स्ट्रक्चर वॉल्वॉक्स का है, दूसरा वाला यूलोथ्रिक्स का है। आप यहां पर याद रखना होल्ड फास्ट जो सबस्ट्रेटम से कनेक्ट करके रखेगा, इस टाइप एक तरह का स्टार्क है, और जो फ्रॉन्ड्स होता है वो फोटोसिंथेटिक ऑर्गन होता है। इन फोटो को याद रखना, बी वाला फोटो जब आप देखोगे लैमिनेरिया तो ईयर ब्लैडर यहां पर देखने को मिलेंगे, इंपॉर्टेंट है ये। उसके अलावा आपको रेड एल्गी की बात करी जाए तो रेड एल्गी में आप देखो फ्रॉन्ड्स दिख रहा है, और लास्ट वाले आपके पॉलीसाइफोनिया में आप गौर से देखो तो मेन एक्सेस भी दिख रहा है, ब्रांच दिख रहा है। ऐसे ही पूछेगा ब्रांच एल्गी, ऐसे कौन सी एल्गी जिसमें ब्रांच पाई जाती है, तो फोटो में दिया हुआ है और नाम है उसका पॉलीसाइफोनिया। आगे चले, आगे चलने पर हमने कहा कि भैया इसकी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस लिखी हुई है। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में क्या लिखा हुआ है देखो कि लिखा हुआ है being photosynthesis they increase dissolve oxygen in their immediate environment. Question आ चुका है, अभी हमने बताया था इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में लगभग 70 से ज्यादा स्पीसीज एज ए यूज की जाती है फूड के तौर पर, जिसमें नाम पोरफायरा का है, लैमिनेरिया का है, सारगासम का है। 2016 का क्वेश्चन है बेटा। फिर उसके अलावा हमने कहा था कुछ केमिकल ऐसे होते हैं जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी रखते हैं और जो कि ब्राउन एल्गी और रेड एल्गी में पाए जाते हैं, जैसे कि ब्राउन एल्गी में पाया जाएगा एल्जिन और रेड एल्गी में पाया जाएगा कैराजीन, जिसे हम यूज करते हैं कॉमर्शियली। और एक और केमिकल है जिसका नाम है अगार, और अगार मुझे मिलता है जेलिडियम और ग्रासिलेरिया से, जिसे यूज करते हैं माइक्रोब को कल्चर कराने में, आइसक्रीम और जेलीज को सॉलिडिफाई करने में। और एक नाम है क्लोरेला का, unicellular green algae, unicellular green non motile algae. और ये देखो यूनिसेलुलर एल्गी है, रिच है प्रोटीन में और इसे फूड सप्लीमेंट के तौर पर स्पेस ट्रैवलर यूज करते हैं। और फिर हम इसकी बात करते हैं कि एल्गी को तीन मेन पार्टों में बांटा गया है, तीन, अ, मतलब डिवीजन किए गए हैं एल्गी के, एक green algae, brown algae, red algae, Chlorophyceae, Phaeophyceae, Rhodophyceae. आगे देखो यहां पर डिवीजन जो किए गए हैं, यहां पर डिवीजन की बात तुमसे की जाए तो हम एक एक स्ट्रक्चर्स को बात कर रहे हैं। देखो ग्रीन एल्गी की बात करें, गौर करना बेटा, ग्रीन एल्गी की जब भी हम बात कर रहे हैं तो ग्रीन एल्गी में अगर कहा जाए कि मेनली ग्रीन एल्गी कहां पाया जाता है, फ्रेश वाटर, चाहे एल्गी ग्रीन हो, ब्राउन हो, रेड हो, तीनों जगह पाई जा सकती। लेकिन अगर पूछा जाए मेनली फ्रेश वाटर वाली एल्गी तो नाम बोलोगे ग्रीन एल्गी। मेनली पूछा जाए मैराइन एल्गी, लेकिन मैराइन एल्गी में नॉर्मल वाटर या कोल्ड वाटर तो ब्राउन एल्गी, और आपके मैराइन वाटर में रहने वाली, हॉट वाटर में रहने वाली एल्गी रेड एल्गी। याद करो जब गर्म हो जाएगा तो चीजें लाल हो जाती हैं, तो रेड एल्गी आपके हॉट वाटर में पाया जाएगा। सबसे डीपन में जो एल्गी पाई जाती है समुद्र में, वो नाम होता है रेड एल्गी का, याद रखना। फिर उसके बाद हमने कहा सेलुलो, सेलवो, सेलुलोज की बात, सेलवॉल की बात करें तो सेलुलोज की बनी है और पेक्टोज की बनी, सेलुलोज अंदर है, पेक्टोज बाहर है। उसी तरीके से ब्राउन एल्गी की बात करी जाए, सेलुलोज अंदर है, एल्जिन बाहर है। अगर मैं रेड एल्गी की बात करें, सेलुलोज अंदर है, कैराजीन बाहर है। भाई बाहर क्यों है ये वाटर होल्डिंग कैपेसिटी रखने वाले केमिकल? क्योंकि ये एल्गी सूखने से बच जाए। तीसरा पॉइंट अगर मैं बात करूं फ्लैजिला को लेकर, तो फ्लैजिला किसमें पाए जाएंगे, पहला सवाल ये। तो फ्लैजिला आपको यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में, यूनिसेलुलर एल्गी में देखने को मिलेगा। तो क्या सर मल्टीसेलुलर एल्गी में आपको फ्लैजिला देखने को नहीं मिलेगा? तो हम कहेंगे मल्टीसेलुलरिटी मतलब पूरी बॉडी में देखने को नहीं मिलेगा, उनकी स्ट्रक्चर में देखने को मिल सकता है, जैसे कि उनके आपके मतलब जो है ना गैमीट्स में देखने को मिल जाए, स्पोर में देखने को मिल जाए।
ठीक है, तो फ्लैजिला की जब भी बात करी जाए तो ग्रीन एल्गी की बात करी जाए तो ग्रीन एल्गी में उसके जो एसेक्सुअल स्पोर जिसका नाम जू स्पोर है उसमें 2 से 8 है आपके पाए जाते हैं एपिकल, 2 से 8 फ्लैजिला इक्वल होते हैं। फिर हमने कहा फ्लैजिला के बाद बात करी जाए क्लोरोफिल की तो क्लोरोफिल ए भी होगा बी भी होगा। उसके बाद एक रिजर्व फूड मटेरियल होता है जिसका नाम पायरिनॉइड होता है, स्टार्च बिसाइड्स मतलब प्रोटीन बिसाइड स्टार्च। और रिप्रोडक्शन की बात करी जाए तो रिप्रोडक्शन कैसे करेगा, वेजिटेटिवली कर बात करें फ्रेगमेंटेशन। अगर मैं बात करूं वेजिटेटिव के बाद एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की तो जूस्पोर, और जूस्पोर के पास कितने फ्लैजिला बोलो, 2 से 8 फ्लैजिला एपिकल और इक्वल। अगली बात सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करी जाए आइसोगैमस भी, एनाइसोगैमस भी, ऊगैमस भी। आइसोगैमस मोटाइल कौन, आइसोगैमस मोटाइल की बात करी जाए तो नाम होगा Ulothrix, Chlamydomonas, Cladophora. Isogamous non motile की बात करी जाए स्पाइरोगायरा और आपका क्लोरेला। आपसे कहा जाए ऊगैमस टाइप का रिप्रोडक्शन बताइए ग्रीन एल्गी में तो वो होगा वॉल्वॉक्स। आपसे कहा जाए एनाइसोगैमस बताइए तो वो होगा यूडोरिना। इतना याद रख लेना। आपके ग्रीन एल्गी के सारे पॉइंट हो गए, तो ग्रीन एल्गी के पॉइंट्स जल्दी से सारे रिकॉल करो। ग्रीन एल्गी के सारे पॉइंट रिकॉल करो जल्दी से। हम आपसे कहें क्या फ्रेश वाटर में मेनली है, आप वहीं पर बोलते जाओ। देखो भैया यहाँ पर बात शर्माने की नहीं है, वहीं पर बोलो सारे पॉइंट एक साथ ग्रीन एल्गी के। क्या मेनली फ्रेश वाटर है, सेलुलोज इनर साइड और बाहर पेक्टोज है, 2 से 8 नंबर में इक्वल एपिकल फ्लैजिला है। उसके बाद इसमें क्लोरोफिल ए और बी है, स्टार्च बिसाइड मतलब प्रोटीन बिसाइड स्टार्च जो कि बात करी जाए पायरिनॉइड है, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन फ्रेगमेंटेशन है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जूस्पोर से है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन आइसो, एनाइसो और ऊ, ऊगैमस, वॉल्वॉक्स, एनाइसोगैमस, यूडोरिना। आइसोगैमस में motile and non motile, motile में यूलोथ्रिक्स, क्लेमाइडोमोनास और क्लेडोफोरा, और जबकि नॉन मोटाइल में स्पाइरोगायरा एंड, एंड क्लोरेला। क्या ग्रीन एल्गी में यही सब तो लिखा हुआ है? उसके अलावा ग्रीन एल्गी में लिखा क्या है? बात को समझो बेटा, ग्रीन एल्गी में सब कुछ यही लिखा है कि देखो यहाँ पर इसे हम कॉमनली ग्रीन एल्गी कहते हैं, फिर बाद में यूनिसेलुलर, कॉलोनियल और फिलामेंटस हो सकता है, लेकिन इसमें से भी एक पूछे प्रीडोमिनेंटली तो आप फिलामेंटस बोलना। फिर लिखा हुआ है कि इसमें डोमिनेंस के तौर पर क्लोरोफिल ए और बी पाया जाता है। फिर लिखा हुआ है कि भैया यहाँ पर आपको देखो क्लोरोप्लास्ट के डिफरेंट शेप देखने को मिलेंगे, लेकिन फिर बाद में लिखा मोस्ट ऑफ द मेंबर में वन और मोर स्टोरेज बॉडी पायरिनॉइड्स होगा, क्लोरो जो कि लोकेटेड होगा क्लोरोप्लास्ट में, प्रोटीन बिसाइड्स स्टार्च बोलते हैं पायरिनॉइड को। एल्गी स्टोर फूड करेगी इन द ऑयल ड्रॉपलेट्स के तौर पर। Green algae usually rigid cell wall होती है, इनर लेयर सेलुलोज और बाहर की तरफ पेक्टोज होता है। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन फ्रेगमेंटेशन से हो रहा है और फॉर्मेशन कर रहे हैं different type of spore. Asexual spore होगा फ्लैजिलेटेड जूस्पोर, और वो बनेंगे कहां पर? In the zoosporangia. Flagellated में दो से आठ फ्लैजिला, एपिकल और इक्वल। फिर लिखा हुआ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, आइसोगैमस, एनाइसोगैमस, ऊगैमस। और फिर हमने इसके एग्जाम्पल भी बता दिए, example Chlamydomonas, Volvox, Ulothrix, Spirogyra and Chara. बात को समझ आया कि नहीं आया? बोलो बच्चा लोग, बोलो, यहां तक क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? चलो जल्दी से हम लोग चलते हैं कहां पर, अगले वन हमारे पास है ब्राउन एल्गी। ब्राउन एल्गी के बारे में बात करते हैं तो ब्राउन एल्गी के बारे में अभी हमने आपसे कहा, जल्दी से देखें, ब्राउन एल्गी मतलब फियोफाइसी। फियोफाइसी देखो हमने कहा प्रीडोमिनेंटली, देखो प्राइमरली कहां रह रहे हैं, जल्दी से देखें, यहाँ पे लिखा हुआ फियोफाइसी को हम ब्राउन एल्गी कहते हैं, प्राइमरली पाए जाते हैं मराइन हैबिटेट में, ग्रेट वेरिएशन साइज और फॉर्म में पाए जाते हैं। हमने कहा सिंपल ब्रांच और फिलामेंटस होते हैं, ब्रांच ज्यादा भी हो सकते हैं कम भी हो सकते हैं, और एग्जाम्पल के तौर पर एक्टोकार्पस लिखा हुआ है। और कहा गया कि भैया इसी का एक कैल्प है जो ज्यादा ब्रांच शो करता है, ओवर हंड्रेड मीटर्स देखने को मिल सकता है। क्लोरोफिल जो होगा वो ए और सी होगा, उसके साथ कैरोटिनॉइड और जेंथोफिल भी हो सकता है। फिर लिखा हुआ है कलर में वेरी करेगा, इन्हीं के क्लोरोफिल ए, कैरोटिनॉइड और जेंथोफिल की वजह से इसका कलर जो होता है वेरी करता है, ऑलिव ग्रीन से आपके वेरियस शेड ऑफ ब्राउन में बदल जाते हैं। Amount of xanthophyll and pigment और फ्यूकोजेंथिन प्रेजेंट होता है यहाँ पर। आप देखो यहाँ पर आगे क्या लिखा हुआ है, आगे अगर मैं बात करूं तो देखो अभी हम लोगों ने जब जनरली जब बात की थी तो हमने आपसे ये कहा कि ब्राउन एल्गी में मेनली कौन से वाटर में है, सी वाटर में है, कोल्ड वाटर में है। सेलुलोज और एल्जिन है, सेलुलोज अंदर है, एल्जिन बाहर है। इसके पास जो फ्लैजिला है उसके पास दो, उसके जू स्पोर जो है उसके पास दो फ्लैजिला है, दो फ्लैजिला अनइक्वल लेटरल साइड। उसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए क्लोरोफिल ए है और उसके साथ क्या क्लोरोफिल सी है, ए और सी, देखो ए और बी ग्रीन एल्गी, ए और सी ब्राउन एल्गी, ए और डी रेड एल्गी। इसमें क्लोरोफिल ए और सी है और ए और सी के साथ साथ आपके पास यहां पर कैरोटिनॉइड भी है, जेंथोफिल भी है और फ्यूकोजेंथिन भी है, और इन्हीं की वजह से इसका कलर ऑलिव ग्रीन से डिफरेंट शेड्स ऑफ ब्राउन में बदल जाता है। इसके पास फूड स्टोरेज के तौर पर लेमिनेरियन स्टार्च है। यहां पर देखो ग्रीन एल्गी में पायरिनॉइड था, यहां पर लेमिनेरियन स्टार्च जिसे मैनिटॉल भी कहते हैं, और रेड एल्गी में आपके पास फ्लोरिडियन स्टार्च होगा जो कि सिमिलर होता है अमाइलोपैक्टिन के और ग्लाइकोजन के। तो आपके बात करी जाए, फिर से बताए ब्राउन एल्गी में रिप्रोडक्शन एसेक्सुअल कैसा होगा। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात की जाए ब्राउन एल्गी में, तो ब्राउन एल्गी में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से पहले फ्रेगमेंटेशन वाला वेजिटेटिव बता दो। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जूस्पोर से ही होगा, जिस पर दो फ्लैजिला होंगे, दो फ्लैजिला लेटरल पोजीशन पर होंगे, एक बड़ा होगा एक छोटा होगा, और ये फ्लैज ये जूस्पोर की शेप पियर शेप्ड होगी। क्लियर। और उसके अलावा एग्जाम्पल की बात करी जाए, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करी जाए, आइसो भी होगा, एनाइसो भी होगा, ऊ भी होगा। लेकिन ऊगैमस में यहां पर एक एग्जाम्पल लिखा हुआ है, नाम है उसका फ्यूकस।
वही सारे पॉइंट यहाँ पर लिखे हुए हैं, आप अच्छे से देख सकते हैं कि भैया जो ये ग्रीन वाला पॉइंट दिख रहा था, गैमीट आर पायरीफॉर्म, पायरीफॉर्म का मतलब ये कैसा है, पियर शेप्ड है, और ये रखता है टू लेटरली अटैच फ्लैजला, दो लेटरली अटैच फ्लैजला होते हैं, एक बड़ा होता है एक छोटा होता है। एग्जाम्पल एक्टोकार्पस, डिक्टियोटा, लेमिनेरिया, सारगासम और फ्यूकस। हमने कहा था बेटा सबसे पहले आपको एग्जाम्पल्स याद रखने पड़ेंगे, एग्जाम्पल दे देगा, फीचर पूछेगा, बताओ फ्यूकस में कितने फ्लैजला, कितने फ्लैजला, एपिकल होगा, लेटरल होगा, बड़ा होगा, छोटा होगा, आइसोगैमस, एनाइसोगैमस, ऊगैमस, इस तरह के क्वेश्चंस पूछेगा। बेटा बच्चे बात समझ आ रही है कि नहीं आ रही? मेरी बात, मेरी बात आपको समझ आ रही है हाँ या ना? मेरी बात आपको समझ आ रही है या नहीं? जल्दी बताएँ। वेरी गुड। तो चलो आगे की तरफ चलते हैं। आगे की तरफ हम लोगों के पास अगली एल्गी हमारे पास जिसका नाम है आपके पास रोडोफाइसी। रोडोफाइसी के मतलब रेड एल्गी। फिर हमने कहा हैबिटाट, हैबिटाट में मेनली मराइन हैबिटाट, कौन सा वाटर, हॉट वाटर, डीपन में यही पाए जाते हैं आपके सी में। हमने कहा कि सेल वॉल में क्या होगा, सेलुलोज अंदर की तरफ, बाहर की तरफ कैराजीन। उसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए फ्लैजला है क्या, तुम कहोगे नहीं। इसमें कौन से एसेक्सुअल स्पोर पाए जाएँगे, नाम होगा एप्लानोस्पोर, नॉन मोटाइल स्पोर, फ्लैजला नहीं है। उसके बाद हमने कहा क्या पिगमेंट बता सकते हैं आप, तो हमने कहा वहाँ पर क्लोरोफिल ए बी था, यहाँ पर ए सी था, अब क्या है ए और डी। रोडोफाइसी में क्लोरोफिल ए और डी है और उसके साथ साथ फाइकोएरिथ्रिन है जिसकी वजह से रेड एल्गी होती है। यहाँ पर स्टोरेज जो पिगमेंट है, जो सॉरी स्टोरेज जो फूड है वो फ्लोरिडियन स्टार्च है, अभी बताया था इससे पहले वो आपका कौन सा स्टार्च, हमने कहा था लेमिनेरियन स्टार्च जिसका नाम मैनिटॉल था, उससे पहले क्या पायरिनॉइड। फिर आपके बात करी जाए तो रिप्रोडक्शन में आपके याद करो, याद करो ऊगैमस टाइप का रिप्रोडक्शन है। कैसे टाइप का, ऊगैमस, ओनली ऊगैमस। तो याद रखना फ्रेगमेंटेशन से वेजिटेटिव है और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है वो है एप्लानोस्पोर से, क्योंकि उसके पास फ्लैजला नहीं है। क्लियर? आगे चलें क्या, आप देखो यहाँ पर आपको पॉइंट्स भी लिखे हुए हैं कि भैया member of Chlorophyceae red algae है। कैसा एल्गी, रेड एल्गी, और red algae predominantly red pigment है आर फाइकोएरिथ्रिन की वजह से, और लिखा हुआ है रेड एल्गी मैराइन वाटर होता है, ग्रेटर कंसंट्रेशन पाई जाती है वार्मर एरिया में, अभी बताया आपको। उसके अलावा, उसके अलावा यहाँ पर लिखा हुआ है they occurs in both well lighted region और डीपन में भी पाए जाता है, और सबसे डेप्थ में जो पाई जाती है वो आपकी यही एल्गी होती है। एल्गी जो तैलाई होता है मल्टी सेलुलर है और have complex body organisation, food storage floridean starch है आपको बताया, और which is very similar amylopectin and glycogen जो कि आप बायोमोलिक्यूल में पढ़ोगे। Red algae usually reproduce vegetatively by fragmentation, asexually करेंगे नॉन मोटाइल एप्लानोस्पोर से, और सेक्सुअली भी करेंगे नॉन मोटाइल एप्लानोस्पोर से। आपके पास एक टेबल भी दी गई, उस टेबल की बात तुमसे की जाए तो आप इस टेबल को देखो, टेबल में आपको वही सारे पॉइंट हैं जो अभी हमने बताए कि मेनली फ्रेश वाटर में कौन सी एल्गी है, वो है ग्रीन। फिर बाद में रेयरली आपकी पाई जा रही है फ्रेश वाटर में तो वो फियोफाइसी, और कुछ पाए जा रहे हैं फ्रेश वाटर में वो रोडोफाइसी। यहां से क्वेश्चन आया कि फ्लोरिडियन स्टार 2020 में कि रोडोफाइसी में स्टोर फूड के तौर पर क्या प्रेजेंट है, और 2015 में क्वेश्चन ये आया है कि फियोफाइसी में मेजर पिगमेंट क्या है, तो आपको पता है क्लोरोफिल ए और सी और फ्यूकोजेंथिन, इसके साथ साथ कैरोटेनॉइड भी है, जेंथोफिल भी है, आपको पता है। आप यहां पर देखो 2 से 8 इक्वल एपिकल फ्लैजिला है, किसमें, क्लोरोफाइसी में, 2 फ्लैजिला लेटरल और अनइक्वल है फियोफाइसी में, और फ्लैजिला एब्सेंट है किसमें, आपके पास एब्सेंट है आपके रोडोफाइसी में। ये चार्ट आप लोग देख लेना। उसके बाद आगे चलते हैं हम लोग। आगे चलने के बाद आपके पास यहां पर देखो दिख रहा है इसके एग्जाम्पल, एग्जाम्पल पॉलीसाइफोनिया है, उसके अलावा पोरफायरा है, ग्रासिलेरिया, जेलिडियम। इस तरह से एल्गी हम लोग फिनिश कर रहे हैं। इस तरह से हम लोगों ने एल्गी क्या किया है, फिनिश। एल्गी की बात करी जाए तो भैया देखो किसमें, हैबिटाट में बहुत कंफ्यूजन हो रहा है, प्लीज बता दीजिए। तो देखो हैबिटाट में कैसे प्रॉब्लम हो रहा है, देखो एक बात समझो, हैबिटाट के बारे में याद रखो, तीनों एल्गी में तीनों तरह के हैबिटाट हो सकते हैं। तीन तरह के कौन कौन से हैबिटाट हैं, फ्रेश वाटर, मरीन वाटर और brackish water. Sir brackish water क्या होता है? ऐसी जगह जहां फ्रेश वाटर और मरीन वाटर मिलता है। अब देखो सिर्फ आप फ्रेश वाटर को बीच में रखना, फ्रेश वाटर में मेनली पूछा जाए, मोस्टली पूछा जाए तो ग्रीन एल्गी, ठीक। अगर पूछा जाए रेयरली पाई जाती है तो बोलना ब्राउन एल्गी, और अगर कुछ एल्गी पाई जा सकती हैं तो हमने कहा वो होंगी आपकी रेड एल्गी। बात समझ पाए शशि कुमार, क्या इस बात को समझ पाए आप लोग? बताओ। अगर मैं बात करूं मेनली जो ब्राउन एल्गी और आपके पास रेड एल्गी है वो मेराइन वाटर में रहते हैं, और उस मेराइन वाटर में एक रखना कोल्ड वाटर, एक रखना हॉट वाटर। हॉट वाटर से red algae, cold water marine water क्या हो जाएगा, ब्राउन एल्गी। क्या क्लियर हुआ बेटा शशि कुमार? बेटा कोई क्लियर हुआ, कोई प्रॉब्लम? बोलो बच्चा लोग। अब एल्गी की जो लाइफ साइकिल है वो हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल है। हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल का मतलब कोई भी प्लांट हैप्लॉइड और डिप्लॉइड कैसे होता है, तो हमने कहा कि हैप्लॉइड और डिप्लॉइड बेस्ड होता है उसकी जनरेशन की, भाई उसके जो आपका लाइफ साइकिल है उसमें कौन सी फेज ज्यादा टाइम के लिए है और जो डोमिनेंट है, फोटोसिंथेटिक है, अपना खाना बना सकती है। अगर वो गैमेटिक, गैमेटोफाइट के फेज में ज्यादा टाइम गुजार रहा है और मल्टी सेलुलर है और वो डोमिनेंट है, अपना खाना बना सकता है, तो हमने कहा वो प्लांट आपके लाइफ साइकिल को शो करेंगे हैप्लॉन्टिक और वो हैप्लॉइड प्लांट कहलाते हैं। लेकिन प्रीडोमिनेंटली अगर डिप्लॉइड फेज, स्पोरोफिटिक फेज ज्यादा टाइम के लिए है, डोमिनेंट है और वो अपना खाना बना सकती है, तो वो आपकी कहलाई जाएगी डिप्लॉइड, ठीक है। लेकिन हैप्लॉन्टिक और डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल की बात करी जाए तो ज्यादा टाइम एन में गुजारे तो हैप्लॉन्टिक, हैप्लोडिप्लॉन्टिक का मतलब एन और टू एन बराबर बराबर टाइम के लिए है तो हैप्लोडिप्लॉन्टिक। लेकिन हैप्लोडिप्लॉन्टिक में एग्जांपल ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा आता है। लेकिन हैप्लोडिप्लॉन्टिक की बात करी जाए तो ब्रायोफाइटा में मेन स्टेज जो है ज्यादा टाइम के लिए गैमेटोफाइट होता है, Plant हम हैप्लॉइड बोलते हैं। लेकिन हम in the case of pteridophyte की बात करी जाए हैप्लोडिप्लॉन्टिक ही है, लेकिन डोमिनेंट फेज चूँकि स्पोरोफाइट है, that's why उस Plant को हम काउंट करते हैं डिप्लॉइड में। और बाद में जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म ज्यादा टाइम के लिए स्पोरोफिटिक फेज है, डेवलप भी है, डोमिनेंट भी है, और कम टाइम के लिए या फिर कम सेल है, रिड्यूस सेल है आपके गैमेटोफाइट के, तो वो Plant जिम्नो और एंजियो कहलाए जाएँगे डिप्लॉइड। आपकी diplontic life cycle, life cycle सबसे एंड में दी गई। तो लेकिन एल्गी की बात करी जाए, ज्यादातर एल्गी हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल को शो करते हैं, लेकिन कुछ एल्गी ऐसे भी होते हैं जो हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल को शो करते हैं, और उसमें नाम उसका एक्टोकार्पस, कैल्प और पॉलीसाइफोनिया का आता है। और एक एल्गी ऐसा भी है जो डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल को शो करता है और नाम उसका होता है फ्यूकस। नाम उसका क्या होता है? फ्यूकस। आगे चलें, उसके बाद हमारे पास अगला टॉपिक है ब्रायोफाइट। ब्रायोफाइट के बारे में देखो, ब्रायोफाइट के बारे में जब भी हम बात करेंगे तो सुनो, ब्रायोफाइट के बारे में बात करें तो सबसे पहले ब्रायोफाइट के लिए क्या जानना जरूरी, पहले हैबिटाट अकर्स इन डैम्प मतलब शेडी प्लेसेस पर रहेंगे। दूसरी बात, अभी मतलब जो आपकी थैलसनुमा बॉडी थी आपकी एल्गी की, ये थोड़ा सा उठना शुरू कर रहे हैं। उठने शुरू करने का मतलब जो है ना, इनकी थैलस बॉडी है और इन पर ट्रू रूट स्टेम लीफ नहीं पाए जाते, लेकिन root stem leaf like structure पाए जाना शुरू हो जाते हैं। हम आपसे कह सकते हैं न्यूट्रिशन के बेस पर ऑक्सीजनिक फोटोसिंथेसिस करते हैं। फिर बाद में हम आपसे कहें कि रिप्रोडक्शन की बात करी जाए तो वेजिटेटिवली अभी भी आपके पास फ्रेगमेंटेशन है, एसेक्सुअल तौर पर आपके पास लिवर वर्ड जैसे कि मॉसेस जो होते हैं, लिवर वर्ड जो है जिसमें मार्केंशिया आता है, वो जैमा कप बनाते हैं। जैमा कप में जैमा बर्ड होती है और वो जैमा बर्ड डिटैच होकर नया Plant बनाती है एसेक्सुअली। उसके बाद अगर मॉसेस की बात करी जाए तो बडिंग इन प्रोटोनेमा पाया जाता है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की ब्रायोफाइट की, तो कहते हैं कि इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस तो ज्यादा नहीं है, लेकिन इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस ज्यादा है, क्योंकि ये प्राइमरी सक्सेशन में हेल्प करते हैं। सर ये प्राइमरी सक्सेशन क्या होता है? प्राइमरी सक्सेशन का मतलब ये होता है Plant का सक्सेशन किसी खाली पड़ी जगह पर अगर कोई भी वहाँ पर कोई भी Plant नहीं है तो सबसे पहले Plant यही लोग आते हैं, एल्गी और फंजाई के साथ, लाइकेन के साथ मॉसेस ग्रो करते हैं और वहाँ पर एक हरी चादर बना देते हैं, जिससे उस हरी चादर का रोल ये होता है, पहले तो उनके केमिकल से वहाँ पर सॉइल बनना शुरू हो जाती है, जिससे बड़े Plant को उगने में या फिर ग्रो करने में हेल्प मिलेगी, और दूसरा वहाँ के सॉइल एरोजन को रोक देगा। हैवी वाटर से जो सॉइल एरोज होकर मतलब जो है ना बैकर चली जाती है, उसे होल्ड करने का काम करता है, डेंस मैट बनाता है। उसके लिए कहा जाता है एक ऐसा भी आपके पास ब्रायोफाइट है स्फैग्नम, जिसका हम यूज करते हैं एज अ लिविंग मटेरियल को ट्रांसपोर्टेशन में, क्योंकि उसमें वाटर होल्डिंग कैपेसिटी पाई जाती है। बेटा इस बात को याद रखें कि इसमें हमने आपसे कहा कि कुछ मॉसेस ऐसे भी होते हैं जिसे हम एज अ फ्यूल यूज करते हैं, पीट बोलते हैं। अब यहाँ पर यह बात जाननी है आपको कि भाई आपको यह बात जाननी है लिवर वर्ट्स और आपके मॉसेस में। लिवर वर्ट्स के लिए हमने कहा मॉसेस के लिए भाई कंडीशन तो एक ही है कि कहाँ पर रहेंगे। शेडी प्लेसेस हैं, उसके लिए कुछ जगहें दी गई हैं, जैसे कि banks of stream, marshy ground, damp soil, bark of tree and deep in the woods. अगर मैं आपसे बात करूं जो फ्लैटेंड एरिया है उसके नीचे वेंट्रल साइड मतलब रूट लाइक स्ट्रक्चर पाए जाते हैं जिसका नाम होता है rhizoid. Rhizoid unicellular in the case of liverworts, लेकिन in the case of mosses ये राइजॉइड मल्टीसेलुलर होते हैं, ब्रांच होते हैं। हम आपसे ये भी कह सकते हैं न्यूट्रिशन दोनों में ऑक्सीजनिक फोटोसिंथेसिस है, चाहे लिवरवर्ट हो चाहे आपके पास मॉसेस हो। आगे हमने बात करी रिप्रोडक्शन की बात करते हैं तो रिप्रोडक्शन दोनों में फ्रेगमेंटेशन है, वेजिटेटिवली रिप्रोडक्शन और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में एक में बनेगा जेमा कप और एक में बनेगा protonema. Gemma cup in the case of liverworts, ठीक, और मॉसेस में क्या बनेगा, बडिंग, और किसमें होगी, प्रोटोनेमा। पहले क्या करेगा, पहले प्राइमरी प्रोटोनेमा बनता है, सेकेंडरी प्रोटोनेमा में लेटरल बड्स पाए जाते हैं और उन लेटरल बड के डिटैच होने से लीफी शूट बनता है, मतलब लीफी आपके पास बनता है ब्रायोफाइट। हम आपसे कह सकते हैं कि ब्रायोफाइट्स में आपके पास कौन सी चीज डिपेंडेंट है, कौन सी चीज इंडिपेंडेंट है, तो हमारे पास ये आएगा गैमेटोफाइट फोटोसिंथेसिस ज्यादा सेल्स है ज्यादा टाइम के लिए, उसके ऊपर स्पोरोफाइट बनता है। जाइगोट जब बनेगा तो जाइगोट में या माइटोसिस होगी और माइटोसिस से बने हुए स्पोरोफाइट को हम कह सकते हैं तीन पार्टों में डिवाइड कर सकते हैं, फुट, सीटा, कैप्सूल। और कैप्सूल में पाए जाने वाली सेल्स में होती मियोसिस और बनेगा स्पोर, और स्पोर से फिर बनेगा नया ब्रायोफाइट। आप इस बात को समझें। यहां पर हम आपसे ये कह सकते हैं कि देखो यहां पर कौन-कौन आ रहा है, जल्दी से एक बात देख लो। यहां पर आ रहे हैं वेरियस मॉसेस और लिवरवर्ट्स, और जो कि मॉइस्ट शेडेड और हिल्स एरिया में पाए जा रहे हैं। आप यहां पर देखें, आगे चलते हैं। आगे चलने पर आप यहां पर आगे पॉइंट पर आ जाएं तो पॉइंट्स में देखो यहां पर मेल गैमेटोफाइट, गैमेटोफाइट लिखा हुआ है, जिसे हम कह सकते हैं सेक्स ऑर्गन। गैमेटोफाइट में मेल सेक्स ऑर्गन के नाम पर एंथ्रीडियम होता है और फीमेल सेक्स ऑर्गन के नाम पर आर्की, आर्कीगोनियम। एंथ्रीडियम भी मल्टीसेलुलर होता है, आर्की, आर्कीगोनियम भी मल्टीसेलुलर होता है। लेकिन हमने कहा दोनों स्ट्रक्चर आपकी हैप्लॉइड होती है। दोनों स्ट्रक्चर किससे बनी है, गैमेटोफाइट से बनी है। इस वजह से दोनों स्ट्रक्चर कैसी है, हैप्लॉइड है। आगे देखो यहाँ पर एक, यहाँ पर स्पोरोफाइट जो बना है, स्पोरोफाइट जो होता है वो नॉट फ्री लिविंग है, attach to the photosynthetic gametophyte and nourishment लेता है उसी से, और जिससे जो नरिशमेंट लेगा जो लेगा वो डिपेंडेंट होगा और जो देगा वो आपको मतलब कहते हैं कि इंडिपेंडेंट है। तो यहाँ पर गैमेटोफाइट इंडिपेंडेंट है, स्पोरोफाइट क्या हो गया, डिपेंडेंट, और स्पोरोफाइट उसी के ऊपर पाया जा रहा है। इस बात को समझो, फुट सीटा कैप्सूल में बटा हुआ होता है। अब यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आप देखो तो यहाँ पर कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं कि भाई स्पीसीज ऑफ स्पैग्नम, जैसे कि मॉस, किस मतलब यहाँ पर मॉस के बारे में बात कर रहा है, provides peat that have long been used as fuel और पैकिंग मटेरियल और शिपमेंट ऑफ दी, मतलब क्या जाता है, स्पैग्नम के बारे में बात कर रहा है जो होल्ड वाटर कर सकता है। 2014 में यहां से क्वेश्चन आया हुआ बेटा, ठीक है। अब लिवरवर्ट्स और मॉसेस में अंतर अगर मैं तुमसे पूछूं, लिवरवर्ट्स और मॉसेस में अंतर, सबसे पहली बात अगर बेसिक अंतर अगर आपसे पूछा जाए तो लिवरवर्ट्स और मॉसेस दोनों डायोसियस होते हैं, लेकिन लिवरवर्ट्स का जो एग्जाम्पल मार्केंशिया दिया है वो स्पेशली आपके पास यूनिसेक्सुअल है, डायोसियस है। आपसे ये पूछा जाए कि भैया लिवरवर्ट्स में जो राइजॉइड होते हैं वो यूनिसेलुलर होते हैं, लिवरवर्ट्स में जो राइजॉइड होते हैं यूनिसेलुलर होते हैं, मॉसेस में जो राइजॉइड होते हैं वो मल्टीसेलुलर होते हैं। अगर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात की जाए तो जेमा कप है, जबकि अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन आपके बात करी जाए किसमें, मॉसेस में, तो बडिंग इन प्रोटोनेमा देखने को मिलेगा। अगर उसके अलावा अगर आप देखो तो यहां पर लेस इलाबोरेट टाइप का स्पोरोफाइट देखने को मिलेगा in the case of liverworts, और जबकि मॉसेस में मोर इलाबोरेट देखने को मिलेगा आपका, आपका मतलब स्पोरोफाइट, जिसमें स्पर, स्पोर के डिस्पर्सल की मैकेनिज्म भी देखने को मिल जाती। अगर आप यहां पर इतनी बात को समझ पाते हैं तो हम आपसे ये कह रहे हैं कि चाहे लिवरवर्ट हो या मॉस हो, तो कुछ क्वेश्चंस के जवाब हमारे पास होने चाहिए कि इस केस में ब्रायोफाइट के केस में कौन डिपेंडेंट है कौन इंडिपेंडेंट है। तो डिपेंडेंट की बात करी जाए स्पोरोफाइट है, इंडिपेंडेंट गैमेटोफाइट है। डिपेंडेंट स्पोरोफाइट है तो कितने पार्टों में बटा हुआ है, तो वो बटा हुआ है फुट सीटा कैप्सूल में। तो आपसे पूछा जाए कि स्पोर बनते हैं तो स्पोर बनाने वाली स्पोरोफिटिक स्ट्रक्चर है, वो स्पोरोफिटिक स्ट्रक्चर क्या है, तो हमने कहा वो स्पोरोफिटिक स्ट्रक्चर आपके कैप्सूल है जहां पर मियोसिस होकर स्पोर बनेगा। हम आपसे ये बात भी बोले कि बताओ इसके जो भी स्ट्रक्चर्स हैं वो स्ट्रक्चर्स जो हैं वो किसमें बटे हुए हैं, फुट सीटा कैप्सूल में बटे हुए हैं। फिर हमने कहा बताओ, आपको इस बात को समझ आना चाहिए कि अगर मैं लिवरवर्ट्स की बात करूं, लिवरवर्ट्स और आपके मॉसेस में कौन इलेबोरेट ज्यादा है, तो मॉसेस है। अगर कहा जाए कि लीफी शूट किसे कहते हैं, मॉसेस को कहते हैं। उसमें लीफ का अरेंजमेंट कैसा होता है, तो स्पाइरली होता है। लेकिन अगर मैं लिवरवर्ट्स की बात करूं तो लिवरवर्ट्स में आपके पास कुछ में लीफी अरेंजमेंट देखने को मिलेगा, वो भी दो रो में।
क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो अगर मैं लीफी बड्स की बात करूं, लीफी शूट कौन होंगे? तो लीफी शूट आपके पास पाए जाएंगे, आपके लीफी स्टेज पाई जाती है in the case of mosses. ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर मॉसेस में फ्यूनेरिया है, पॉलीट्राइकम है और स्फैग्नम है। मोर, मोर अगर पूछा जाए मोर इलाबरेट स्पोरोफाइट किसमें पाया जाता है, जल्दी जवाब दो। मोर इलाबरेट स्पोरोफाइट किसमें पाया जाता है? More elaborate, more elaborate sporophyte किसमें पाया जाता है? मोर इलाबरेट, तो मोर इलाबरेट पाया जाता है मॉसेस में। लेस इलाबरेट होता है आपका in the case of, in the case of less elaborate जो होता है वो in the case of liverworts. आगे देखो लिवरवर्ट्स के बारे में देखो एग्जांपल में मार्केंशिया है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के तौर पर जैमा है, और जैमा मतलब जैमी, और फिर किसमें बने होंगे? जैमा कप में। एक तरीके के बर्ड्स होते हैं, एसेक्सुअल बर्ड्स होते हैं, हमने बताया अभी। फिर आगे हम लोग चलते हैं यहाँ पर, यहाँ पर आगे देखो मॉसेस की बात करी जाए तो इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के तौर पर प्रोटोनेमा बनता है। क्या बनता है? प्रोटोनेमा। इसमें लीफी स्टेज होती है, इसमें आपको देखने को मिलेगा कि जो लीफ का अरेंजमेंट होता है वो स्पाइरली अरेंजमेंट होता है। देखो स्पाइरली अरेंजमेंट होता है। और फिर आपको यह भी लिखा हुआ है कि भैया यहाँ पर मल्टी सेलर और ब्रांच राइजॉइड पाए जाते हैं और इसी पर सेक्स ऑर्गन होते हैं, और सेक्स ऑर्गन के नाम पर एंथ्रीडिया और आर्कीगोनिया, याद करो एंथ्रीडिया और archegonia, male sex organ antheridium, archegonium आपका फीमेल सेक्स ऑर्गन। इन दोनों सेक्स ऑर्गन में आप मुझे ये बताइए, इन दोनों सेक्स ऑर्गन में आप मुझे ये बताइए कौन है फ्लास्क शेप, कौन है फ्लास्क शेप, कौन है फ्लास्क शेप, जल्दी बताएं कौन है फ्लास्क शेप, फ्लास्क शेप कौन है? तो हमने कहा फ्लास्क शेप आपका फीमेल सेक्स ऑर्गन है जिसका नाम है आर्कीगोनियम, उसके अंदर सिंगल सेल पाई जाती। एंथ्रीडियम और आर्कीगोनियम दोनों हैप्लॉइड हैं, एंथ्रीडियम और आर्कीगोनियम दोनों हैप्लॉइड हैं क्योंकि वो गैमेटोफाइट से बने हैं, गैमेटोफाइट भी हैप्लॉइड होता है और उसके माइटोसिस से ये स्ट्रक्चर्स बनते हैं। वेरी गुड बेटा, धन्यवाद शशि कुमार। आगे चले, आगे देखो लिखा हुआ है कि भाई स्पोरोफाइट मॉसेस का जो है वो मोर इलेबोरेट है बेटा और then the liverworts. आपके पास अगली बात आ गई है, अगला हमारे पास जो ग्रुप है उसका नाम है टेरिडोफाइट्स। टेरिडोफाइट्स के कुछ पॉइंट्स आप लोग जल्दी से देखें। हमने कहा found in cool damp shady places, यहां पर भी चाहिए, लेकिन यहाँ के कुछ आपको इंपॉर्टेंस देखने को मिले जाएगा क्योंकि यहाँ पर सॉइल बाइंडर्स के तौर पर टेरिडोफाइट्स होंगे, क्योंकि पहला ऐसा प्लांट, पहला ऐसा डिप्लॉइड प्लांट जो कोलोनाइज हुआ, जो पहला डिप्लॉइड बोल रहे हैं, हैप्लॉइड नहीं बोल रहे हैं, पहला हैप्लॉइड कॉलोनाइज जो टेरेस्ट्रियल प्लांट है वो ब्रायोफाइट है। लेकिन अगर डिप्लॉइड प्लांट की बो-, बो-, बात बोली जाए तो वो क्या है? टेरिडोफाइट। टेरिडोफाइट स्पोरोफाइट होता है। Pteridophyte true root stem leaf पाए जाते हैं। टेरिडोफाइट्स पर सबसे पहला प्लांट जिसमें वेस्कुलर टिश्यू पाए गए और उसके नाम पर जाइलम ट्रैकीड्स हैं, इसी वजह से इसे हम ट्रैकियोफाइटा कहते हैं, अगर याद आ जाए तो। इसके सॉइल बाइंडर्स हैं, मेडिसिनल प्लांट्स इसमें पाए जाते हैं और उसके साथ साथ ऑर्नामेंटल प्लांट्स भी पाए जाते हैं। इसी में पाए जाते हैं ट्रू रूट स्टेम और लीव्स, और फर्स्ट टाइम यहां पर वेस्कुलर बंडल देखने को मिले।
अगर यहाँ की स्ट्रक्चर्स की बात करी जाए तो बात को समझना गौर से, यहाँ पर दो तरह की लीफ है, एक छोटी लीफ और एक बड़ी लीफ। एक बड़ी बड़ी लीफ को मैक्रोस्पोरोफिल बोले, छोटी वाली लीफ को आपको बोलते हैं माइक्रोस्पोरोफिल। अब देखो मैक्रोस्पोरोफिल स्लेजिनेला में है, माइक्रोस्पोरोफिल आपके पास है फर्न में। लेकिन सर ऐसा क्या है कि यहाँ पर स्पोरोफिल क्यों बोल रहे हैं? स्पोरोफिल का मतलब यह है कि ऐसी लीफ जिसमें स्पोरेंजिया पाए जाते हैं। सर ये स्पोरेंजिया क्या होता है? तो हमने कहा अभी तक हम स्पोर बनाने वाली स्ट्रक्चर्स को देखते आ रहे थे। जाइगोट से स्पोरोफाइट बने थे, आप जाइगोट से स्पोर बना था in the case of algae, zygotic meiosis हुई। लेकिन अगर मैं ब्रायोफाइट की बात देख रहा था तो स्पोर का फॉर्मेशन हो रहा है कैप्सूल वाले पार्ट से, स्पोरोफाइट क्या कैप्सूल वाले पार्ट से। लेकिन टेरिडोफाइट्स में ये स्पोर बनते हैं स्पोरेंजिया के अंदर। स्पोरेंजिया पाए जाते हैं जिन लीव्स पर, उन लीव्स का नाम हो जाता है स्पोरोफिल। क्लियर हुआ कि नहीं? लीफ वो कितने तरह के हैं? तो हमने कहा वो लीफ है दो तरह के, छोटे लीफ माइक्रोस्पोरोफिल और बड़े लीफ मैक्रोस्पोरोफिल। आप उसके एग्जाम्पल याद रखना, माइक्रोस्पोरोफिल कहां पर? स्लेजनेला में, और मैक्रो किसमें? फर्न में। अब स्पोरोफिल की तो बात आप समझ गए, लेकिन कुछ ऐसे प्लांट्स भी होते हैं कि स्पोरोफिल जो होते हैं उनमें बंच में पाए जाते हैं। अगर स्पोरोफिल बंच में है तो स्पोरेंजिया भी बंच में होंगे। अगर स्पोरेंजिया किसी ब्रांच पर बंच में पाए जा रहे हैं तो उसी को हम स्ट्रोबिलाई या कोन्स कहते हैं। स्ट्रोबिलाई और कोन्स कहां पाए जाते हैं? तो आंसर होता है स्लेजनेला और इक्विसिटम। स्लेजनेला और इक्विसिटम। अभी तक चार पॉइंट बताइए मुझे, क्या छोटी लीव्स बड़ी लीव्स में ये प्लांट बटे होते हैं? छोटी लीव्स को माइक्रोस्पोरोफिल और मैक्रोस्पोरोफिल बोलते हैं। स्पोरोफिल का मतलब उन पर पाए जाते हैं स्पोरेंजिया। स्पोरेंजिया अगर क्लस्टर में पाए जाएं तो हम उसे बोलते हैं कोन और स्ट्रोबिलाई। इतनी बात क्लियर होती है कि नहीं होती? बोलो बेटा, इतनी बात आपके पास क्लियर होती है या नहीं होती? अगर होती है तो अच्छी बात। आपसे एक बात और कहना चाहता हूं कि भाई टेरिडोफाइट्स ऐसे प्लांट्स थे जो उन्होंने ये सोचना शुरू किया कि भाई हमें हमारा डिस्ट्रीब्यूशनल रेंज बढ़ना चाहिए, हम पानी के आसपास डिपेंड हो गए हैं, पानी के आसपास ही रह रहे हैं। पानी के आसपास रहना जब हम लोगों ने शुरू की, मतलब हमें डिपेंडेंसी है फर्टिलाइजेशन के लिए पानी की, तो उन्होंने कहा क्या करना चाहिए? तो उन्होंने कहा कि अगर हम फीमेल गैमेटोफाइट को रिटेन करा लें और फीमेल गैमेटोफाइट को रिटेन कराकर जाइगोट भी वहीं बनाए, एम्ब्रियो भी वहीं बनाए और उस एम्ब्रियो को रेस्टिंग कंडीशन पर ले जाकर उसके पास जो इंटेग्यूमेंट है उसे थिक कर दें, हम सीड बना लें, तो हम सीड को कहीं पर भी ले जा सकते हैं और उससे हम अपना डिस्ट्रीब्यूशनल रेंज बढ़ा सकते हैं, हम कई जगह पर फैल सकते हैं। ये बात सोचना शुरू करी टेरिडोफाइट ने, तभी कहा जाता प्रिकर्सर ऑफ सीड हैबिट पाई जाती टेरिडोफाइट्स में। लेकिन टेरिडोफाइट्स को जब ये बात बताई गई तो दो तरह के टेरिडोफाइट्स बढ़ गए। कुछ टेरिडोफाइट ने कहा कि हम सीड बनाने की तरफ जाएंगे, कुछ ने कहा हम ये अफोर्ड नहीं कर सकते। तो हमने कहा दो तरह के टेरिडोफाइट हो जाते हैं, एक होमोस्पोरस टेरिडोफाइट और एक हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट। हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट में आपको दो तरह के स्पोर बनने वाले स्पोरेंजिया हैं, एक बड़ा स्पोरेंजिया बनाने वाला मैक्रोस्पोरेंजिया और एक छोटा स्पोरेंजिया बनाने वाला माइक्रोस्पोरेंजिया। माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर माइक्रोस्पोर छोटे स्पोर बनेंगे और बड़े माइक्रो मैक्रोस्पोरेंजिया के अंदर मैक्रोस्पोर मतलब मेगा स्पोर बनेगा, जिसे हम फीमेल स्पोर कहेंगे। आप इस बात को सोचें कि भाई जब एक तरह के स्पोर बनेंगे तो हम मेल और फीमेल को दोनों को रिटेन नहीं करा रहे, हम यहाँ पर वो एनर्जी की बात होमोस्पोरस कह रहे हैं कि नहीं, हम ऐसा काम नहीं कर सकते, हम मेल और फीमेल गैमीट को, गैमीटोफाइट को रिटेन नहीं करा सकते। तो हमने कहा क्या फी सीड हैबिट सारे टेरिडोफाइट्स में पाई जाएगी? आंसर होगा गलत, सारे में नहीं पाई जाती। हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट्स ने ये मतलब मुहिम शुरू करी थी कि हम सीड बनाने की तरफ जाएँगे, अनफॉर्चुनेटली प्रॉब्लम हो गई और उन्होंने सीड नहीं बना पाए, लेकिन उन्होंने पूरा एफर्ट किया। सीड क्यों नहीं बना पाए? सीड बनाने के लिए उन्होंने कुछ बातें रखी थी कि हमें दो तरह के स्पोर बनाने होंगे, एक मेगा स्पोर और एक माइक्रो स्पोर। माइक्रो स्पोर को अलग स्पोरेंजिया में बनाएँगे और मेगा स्पोर को अलग। फिर कहा क्या, फिर कहेंगे माइक्रोस्पोर से जो बनेगा गैमीट, गैमीटोफाइट तो वो आपका मेल गैमीटोफाइट होगा। मेल गैमीटोफाइट अभी भी इंडिपेंडेंट ही होगा, लेकिन फीमेल गैमीटोफाइट जो बनेगा मेगा स्पोर से उसे हम रिटेन करा लेंगे और फिर वहीं पर आकर म-, मतलब जो है ना फर्टिलाइजेशन कराएँगे, वहीं पर जाइगोट बनाएँगे, वहीं पर आपका मतलब जो है ना एम्ब्रियो बनाएँगे और हार्ड सीड कोट के अंदर कवर कर देंगे। बस सारी चीजें कर ली, हेटेरोस्पोरस कंडीशन भी पाई गई, दो तरह के स्पोर भी बना लिए गए, फीमेल गैमीटोफाइट को रिटेन भी करा लिया गया, एम्ब्रियो भी बना लिया गया, लेकिन एम्ब्रियो को रेस्टिंग कंडीशन पर नहीं ले जा पाए क्योंकि उनके पास thick integument, thick seed coat नहीं बन पाया, जिससे मतलब सीड हैबिट की तरफ तो गए लेकिन सीड प्रॉपर नहीं बना पाए। और यही काम कर लिया जिम्नोस्पर्म ने। जिम्नोस्पर्म ने उस सीड हार्ड कोट को भी बना लिया और आपको रेस्टिंग कंडीशन में भी ले गए, किसे? रेस्टिंग कंडीशन में भी ले गए आपके एम्ब्रियो को, जिससे डिस्ट्रीब्यूशनल रेंज ब्रायो टेरिडोफाइट से जिम्नोस्पर्म की बढ़ गई। जिम्नोस्पर्म ने मेल को भी रिटेन करा लिया, फीमेल को भी, फीमेल गैमेटोफाइट को भी रिटेन करा लिया। लेकिन आप इस बात को समझें कि भाई अगर हम आपसे कहें कि भाई यहाँ पर देखो कि भाई ये थोड़ा सा हम कर लेते हैं, जूम कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। आप देखो यहाँ पर टेरिडोफाइट्स की बात कर लेते हैं। टेरिडोफाइट्स में देखो सबसे पहले क्या पॉइंट लिखे हुए हैं, लिखा हुआ है फर्स्ट टेरेस्ट्रियल प्लांट है जिसमें वैस्कुलर टिश्यू पाए जाते हैं, जाइलम और फ्लोएम। फिर हमने आपसे ये बात कही कि भाई आगे का पॉइंट क्या है कि भैया इन्हें ऑर्नामेंटल फ्लोरिश के तौर पर यूज करते हैं। देखो यहाँ पर फिर बाद में सैंडी सॉइल कंडीशन पर भी पाए जाते हैं। और ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट्स में कौन सी, अ, मतलब डोमिनेंट स्टेज है, कौन सी आपकी, अ, डोमिनेंट नहीं है, तो डोमिनेंट स्टेज टेरिडोफाइट्स में स्पोरोफाइट होती है, तभी डिप्लॉइड प्लांट कहलाया जाता है। आगे चलो देखो, आगे हम लोग बात कर रहे हैं, आगे देखो यहाँ पर स्ट्रोबिलाई और कोन्स की बात करी गई जिसमें हमने सिलेजिनेला और इक्विसिटम की बात की थी। और यहाँ पर एग्जाम्पल आ चुका है, ये 2020 में ये क्वेश्चन आ चुका है, 2020 में ये क्वेश्चन आ चुका है। आगे Sir precursor of seed habit का मीनिंग समझा दीजिए। देखो प्रिकर्सर ऑफ सीड हैबिट का मतलब क्या होता है? प्रिकर्सर का मतलब यह होता है कि हम सीड की बनाने की तरफ बढ़े, अब बढ़े तो बना नहीं पाए, अगर बना लेते तो सीड हैबिट पाई जाती। हम लोग सीड हैबिट की तरफ बढ़े लेकिन वो प्रिकर्सर है वहां पर हम लोग पूरी कंडीशन प्रोवाइड नहीं करा पाए, सीड नहीं बना पाए। तो precursor of seed habit are found in the pteridophyte, और टेरिडोफाइट में सारे टेरिडोफाइट नहीं, सिर्फ आपके हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट। आगे देखो, आगे अगर हमारे पास है तो देखो यहां पर आपके पास ये फोटोज आप देख लीजिएगा। उसके बाद अगर मैं पॉइंट करूं तो सिलाजनेला और साल्विनिया, और यहां पर पॉइंट यहीं पर लिखा रहता है कि इस इवेंट को हम क्या कहते हैं, इवेंट को हम कहते हैं सीड हैबिट और प्रिकर्सर ऑफ सीड हैबिट। तो देखो the development of zygote into embryo, young embryo take place within female gametophyte. ये बनने लगा लेकिन हम इसे रिटेन भी कराकर सीड में बदल लेते हैं ना, सीड में नहीं बदल पाए। और यही इंपॉर्टेंट स्टेप है एवोल्यूशन के लिए। और ये काम पूरा कर लिया किसने, ये काम पूरा कर लिया था जिम्नोस्पर्म ने। तभी पहले सीडेड प्लांट जिम्नोस्पर्म कहलाए गए। पहला सीडेड प्लांट जिम्नोस्पर्म है और उसने क्या करे, सीड बना लिए, लेकिन वो सीड ओवरी के अंदर नहीं थे, वो सीड नेकेड थे। और नेकेड सीड पाए जाते हैं जिम्नोस्पर्म में और क्लोज सीड पाए जाते हैं एंजियोस्पर्म में। तो आप देखो यहाँ को इसे डिफरेंट चार क्लासेस में बांटा गया है और चार क्लासेस की जब बात करी, साइलोप्सिडा है जिसमें एग्जांपल साइलोटम है, लाइकोप्सिडा, स्लेजनेडा और लाइकोपोडियम, स्फेनोप्सिडा, इक्विसिटम, टेरोप्सिडा, ड्रायोप्टेरिस, टेरिस और एडियंटम। आप यहाँ के एग्जाम्पल भी एक बार देख लीजिएगा। आगे चलें, आगे हमारे पास अगला मतलब हमारे पास ग्रुप है जिसका नाम है जिम्नोस्पर्म। जिम्नोस्पर्म, जिम्नो का मतलब होता है नेकेड और प्लांट में स्पर्म का मतलब होता है सीड। यहां पर नेकेड सीड पाए जाते हैं। तो यहां पर ओव्यूल जो होते हैं वो इनक्लोज नहीं होते, ओवरी बॉल में रिमेन एक्सपोज होते हैं, इस वजह से हम इसे नेकेड कहते हैं। इसी वजह से देखो यहां पर लिखा हुआ नेकेड और फिर लिखा हुआ जिम्नोस्पर्म मतलब कौन आते हैं यहाँ पर, मीडियम साइज ट्री आते हैं और टॉल टाइप के ट्री भी आते हैं, श्रब्स भी आते हैं। लेकिन याद रहे जिम्नोस्पर्म में हर्ब्स नहीं आते। हर्ब्स का पाया जाना अगर हम कहें कि कहां पर कैरेक्टरिस्टिक है तो हमने कहा कि वो होगा एंजियोस्पर्म का। आप देखो यहां पर लिखा वन ऑफ द जिम्नोस्पर्म, एक जाइंट रेडवुड ट्री पाया जाता है सिकोया। सिकोया जो प्लांट है टॉलेस्ट ट्री होता है स्पीसीज में, और वो भी टॉलेस्ट ट्री का किसमें, जिम्नोस्पर्म में। लेकिन टॉलेस्ट एंजियोस्पर्म पूछा जाए तो नाम होता है यूकेलिप्टस। टॉलेस्ट एंजियोस्पर्म पूछा जाए तो नाम होता है यूकेलिप्टस, और टॉलेस्ट जिम्नोस्पर्म पूछा जाए तो रेडवुड ट्री सिकोया। आगे देखो, आगे लिखा हुआ है कि भैया आपको ये बात समझनी है कि भाई यहां पर साइकस और पाइनस में अंतर क्या है। साइकस और पाइनस की बात करी जाए तो साइकस और पाइनस में अंतर यह है कि साइकस का जो ब्रांच स्टेम जो होता है, साइकस का जो स्टेम होता है वो अनब्रांच होता है, जबकि ब्रांच स्टेम पाया जाता है पाइनस में। दूसरी बात, साइकस में जो लीफ पाई जाती है पिन्नेटली लीफ पाई जाती है, लेकिन निडल शेप लीफ पाई जाती है आपकी पाइनस में। हम साइकस की बात करी जाए तो इसमें टैप रूट है, और टैप रूट तो पाइनस में भी है, लेकिन स्पेशल मॉडिफिकेशन है, इसमें पाया जाता है कैरोलॉइड रूट। कैरोलॉइड रूट में सिम्बियोटिक एसोसिएशन होता है साइनोबैक्टीरिया के साथ, और वो आपके कैरोलॉइड रूट जो होते हैं वो आपके मॉडिफिकेशन होते हैं और आपके साइनोबैक्टीरिया के साथ सिम्बियोटिक एसोसिएशन रखते हैं। और आपके पाइनस में भी आपके टैप रूट में एक मॉडिफिकेशन देखने को मिलेगा, जिसमें आपके साथ फंजाई होंगी इसके साथ, और फंजाई का जो आपका जो जीनस होगा उसका जीनस का नाम है ग्लोमस, और वो वहां पर जो रूट कहलाई जाएगी उसे माइकोराइजल रूट कहेंगे, माइकोराइजा। हाँ, माइकोराइजा पाया जाएगा आपका पाइनस में, और कैरोलॉइड रूट पाई जाती है साइकस में। अब देखो पाइनस जो होते हैं वो एक जीरोफिटिक कंडीशन को शो करते हैं, निडल शेप लीफ है, मतलब लीफ का सरफेस एरिया कम हो गया वाटर का लॉस रोकने के लिए। आपसे कहा जाए कि भैया यहाँ पर कुछ और मॉडिफिकेशन भी किए गए, जैसे सनकिन स्टोमेटा, धसे हुए स्टोमेटा, वाटर लॉस ज्यादा ना हो जाए, थिक क्यूटिकल पाई जाती, ये सब जीरोफिटिक कंडीशन है यहाँ से पानी के लॉस को रोकने के लिए। जिम्नोस्पर्म फर्स्ट सीडेड प्लांट होते हैं और ओव्यूल्स इनक्लोज नहीं होता ओवरी वॉल के, ओवरी वॉल में, that's why इसे हम नेकेड कहते हैं। हैबिटाट की बात करी जाए, हिली कोल्डर एरिया में पाए जाते हैं, इसमें मीडियम साइज ट्री होते हैं, इसमें टॉल ट्री होते हैं, श्रब्स होते हैं, लेकिन हर्ब्स नहीं होते। स्ट्रक्चर में root stem leaf well define है, लेकिन अभी भी जिम्नोस्पर्म में ट्रैकीड्स हैं, वेसल्स नहीं बनते, वेसल्स आपके एंजियोस्पर्म में बने। और साइकस में जो स्टेम है वो अनब्रांच है, जबकि पाइनस में ब्रांच है। इस साइकस में जो लीफ है वो पिन्नेट है, पाइनस में जो लीफ है वो आपकी, सॉरी, साइकस में जो लीफ है वो पिन्नेटली है, और पाइनस में जो लीफ है वो निडल लाइक है। निडल लाइक लीफ जो होती है जीरोफिटिक अडॉप्टेशन है, सनकिन स्टोमेटा है वहां पर, और आपके वाटर के लॉस को रोकने के लिए थिक क्यूटिकल भी है। उसके अलावा हम आपसे ये कहें कि मोनोइसियस प्लांट होता है, मोनो सॉरी मोनोइसियस प्लांट जो है ना वो पाइनस है। मेल कोन और फीमेल कोन जो होता है वो दोनों एक ही प्लांट पर होते हैं। मेल कोन और फीमेल कोन एक ही प्लांट पर हो तो हम उसे कहते हैं डायोसियस, सॉरी मोनोइसियस। मोनोइसियस का मतलब बाइसेक्सुअल, जबकि in the case of Cycas, Cycas में मेल कोन और फीमेल कोन, फीमेल कोन जो होगा वो फीमेल कोन तो नहीं होता, लेकिन वहां पर मेगा स्पोरोफिल होता है जो फीमेल कोन को रिप्रेजेंट करता है। मेल कोन और मेगा स्पोरोफिल एक ही प्लांट पर हो तो ऐसे प्लांट को हम डायोसियस कहते हैं। यूनि सॉरी आ, मतलब जो है ना साइकस जो होते हैं डायोसियस होते हैं, और यहाँ पर मेल कोन और एक ट्री पर होते हैं और जो मेगा स्पोरोफिल होते हैं वो दूसरे ट्री पर होते हैं। बेटा एक बात दोबारा सुनना, हमने कहा कि जो साइकस है, साइकस की बात करी जाए तो मेल कोन, मेल कोन जो होता है वो अलग ट्री पर है और फीमेल कोन चूंकि नहीं होता उसे रिप्रेजेंट करता है मेगास्पोरोफिल दूसरे ट्री पर। तो हमने कहा साइकस कैसे हो गए, यूनिसेक्सुअल टाइप के हो गए और यूनिसेक्सुअल के लिए टर्म हम यूज करते हैं डायोसियस। लेकिन पाइनस में, पाइनस में क्या होता है, मेल कोन और फीमेल कोन एक ही प्लांट पर है तो कंडीशन इज कॉल्ड बाइसेक्सुअल और ऐसे प्लांट को हम मोनोइसियस कहते हैं। इतना इस बात को समझना। तो देखो यहां पर क्या लिखा हुआ है, माइकोराइजा की बात हम लोगों ने कर ली है। माइकोराइजा किसमें, पाइनस में है। साइकस में आपकी एक कैरोलॉइड रूट पाई जाती है जो एसोसिएटेड है किसके, नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए। किसका एसोसिएशन है यहाँ पर, साइनोबैक्टीरिया का। स्टेम अनब्रांच है साइकस में, ब्रांच है पाइनस में और सेड्रस में। आपके पास कोनीफर्स की बात करी जाए, निडल लाइक लीफ, कोनीफर्स में ही आपके आते हैं पाइनस और सेड्रस। आपके देखो लिखा हुआ है निडल लाइक लीव्स है, रिड्यूस करते हैं सरफेस एरिया को, थिक क्यूटिकल पाया जाता है, बोला सनकन स्टेमेटा पाया जाता है क्योंकि वाटर के लॉस को रोकना है, जीरो फिटिक कंडीशन को शो करते हैं। आगे देखो, आगे यहां पर साफ-साफ लिखा हुआ है कि भाई यहां पर आप देख पाओगे कि, कि जिम्नोस्पर्म हेट्रोस्पोरी शो करते हैं। हाँ ठीक है, ये अभी सीड बनाने की तरफ जाएंगे तो हेट्रोस्पोरस कंडीशन पाई जाएगी। फिर देखो यहां पर they produce microspore and megaspore, दोनों स्पोर पाए जाएंगे, लेकिन वो होंगे कैसे, आपको हैप्लॉइड माइक्रोस्पोर और हैप्लॉइड मेगास्पोर होंगे। दो काइंड्स ऑफ स्पोर पाए जाते हैं कहां पर, स्पोरेंजिया में, और दोनों को रिटेन करा लिया जाता है और उसकी एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर, जो कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर बनती है उसे हम कोन्स कहते हैं। उन्हीं स्ट्रोबिलाई की बात करी जाए, bearing microsporophyll and microsporangia. Microsporophyll और माइक्रोस्पोरेंजिया का मतलब यह है कि ऐसी लीफ जिस पर छोटे स्पोरेंजिया हैं वो माइक्रोस्पोरेंजिया कहलाए जाएंगे और वही कहलाए जाएंगे छोटे लीफ के तौर पर माइक्रोस्पोरोफिल, उसमें माइक्रोस्पोर बनेंगे जो मेल गैमेट बनाएगा। ठीक है, आगे देखो लिखा हुआ है कि इसी को मेल स्ट्रोबिलाई या मेल कोन कहते हैं और इसी के अंदर पॉलन ग्रेन बनेंगे, मतलब मेल गैमेट बनेंगे। और फिर दूसरा हो गया मेगा स्पोरेंजिया। मेगा स्पोरेंजिया की जब भी हम बात करेंगे तो देखो मेगा स्पोरेंजिया जिसे हम कह रहे हैं मैक्रोस्पोरेंजिएट, अगर मैं फ्लावर की बात करूं या तो इसे बोल दो फीमेल कोन या फिर फीमेल स्ट्रोबिलाई, एक सेकेंड, फीमेल स्ट्रोबिलाई बोल दो या फिर बोल दो फीमेल कोन, मेगा मैक्रोस्पोरेंजिएट कंडीशन बोल सकते हैं आप। मेल और फीमेल कोन स्ट्रोबिलाई may be born on same tree, same tree पर होंगे तो condition is called bisexual monoecious condition. जबकि साइकस में male cones and megasporophyll born on different tree, बोला था अभी डिफरेंट ट्री पर होंगे तो कंडीशन बोलो, कंडीशन इज कॉल्ड यूनिसेक्सुअल, और यूनिसेक्सुअल टर्म किसके लिए, डायोसियस के लिए। आगे देखो, आगे हमारे पास क्या है कि भाई यहाँ पर मेगा स्पोर मदर सेल की बात और मेगा स्पोरेंजियम, जनरल बात आप यहाँ पर एक बार पढ़ेंगे, फिर वही बात आ गई कि भाई आर्किगोनिया फीमेल मतलब फीमेल सेक्स ऑर्गन के नाम पर और जिम्नोस्पर्म में मेल और female gametophyte do not have independent free living existence. यहां पर साफ-साफ कह रहा है जिम्नोस्पर्म में मेल गैमीट और फीमेल गैमीट दोनों को रिटेन करा लिया गया, ठीक। और फीमेल गैमेटोफाइट को जब रिटेन कराया गया, फीमेल गैमेटोफाइट का जाइगोट बना, जाइगोट का एम्ब्रियो बना, हार्ड सीड कोट में कवर किया और सीड का फॉर्मेशन कर लिया, ठीक। लेकिन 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 फिर भी जिम्नोस्पर्म का डिस्ट्रीब्यूशनल रेंज ज्यादा नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ ज्यादा? तो उसके पीछे की वजह यह थी कि उनका डिस्ट्रीब्यूशनल रेंज इस वजह से ज्यादा नहीं हुआ क्योंकि उन्होंने कहा कि विंड पॉलिनेशन के जरिए ही हम पॉलिनेट करेंगे, अदर कोई तरीका नहीं अपनाएंगे। जबकि एंजियोस्पर्म ने हर तरीका अपनाया जो पॉसिबल था, that's why उनके ज-, जो, जो आपका, अ, डिस्ट्रीब्यूशनल रेंज था वो बढ़ गया। तो आप यहां पर देखोगे तो आपके बाद यहां पर आपके एंजियोस्पर्म की बात करने लग गए हैं और एंजियोस्पर्म में आप देखना कि भाई फ्लावर्स बन गए और फ्लावर्स को हमने सेक्सुअल स्ट्रक्चर के तौर पर डिफाइन कर लिया और वहां पर मेल स्ट्रक्चर के तौर पर एंड्रोसियम, फिर गाइनोसियम। आप यहां पर देख लो कि भाई यहां पर एंड्रोसियम में वही फर्टाइल पार्ट जो होगा वो इस, इस जो एंथर होगा स्टैमन की यूनिट हो गई उसकी, और कार्पेल और पिस्टल यूनिट हो गई गाइनोसियम की। फर्टाइल पार्ट ओवरी, ओवरी के अंदर ओव्यूल, ओव्यूल के अंदर एम्ब्रियोसैक, एम्ब्रियोसैक के अंदर एग सेल। तो आपको पूरा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फ्लावरिंग प्लांट में इसे डिटेल में बात की जाएगी, डाइकॉट और मोनोकॉट वाली बात भी आगे बताई जाएगी, आपके रिप्रोडक्शन फ्लावरिंग प्लांट में बताई जा चुकी होगी, बताई क्या जाएगी, बता चुके होंगे। आगे लाइफ साइकिल आपने देखी होगी, लेकिन आपको यहां पर चलते चलते यहां पर यह बात हम करेंगे कि भाई आपकी लाइफ साइकिल में तीन तरह की लाइफ साइकिल पढ़ोगे आप, एक हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल, एक हैप्लोडिप्लॉन्टिक और एक डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल। अगर ज्यादातर टाइम वो हैप्लॉइड कंडीशन में गुजारे तो उसे हम कहेंगे हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल। अगर ज्यादातर टाइम अगर आपने गुजारा कि भाई टू एन फेज में ज्यादा टाइम हम गुजारेंगे तो डिप्लॉन्टिक, और अगर दोनों दोनों अगर लगभग सेम सेम है तो हम उसे कहेंगे haplodiplontic. Haplontic life cycle algae, haplodiplontic bryophyte and pteridophyte, और जबकि diplontic life cycle gymnosperm and angiosperm. तो आप देखो यहां पर हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल में आप गौर से देख पाए यहां पर तो ज्यादातर फेज आपकी एन वाली है और कम फेज है टू एन वाली। और जाइगोट में यहाँ चूंकि मियोसिस होता है तो यहां पर इसे इस एल्गी के केस में जाइगोट में अगर मियोसिस होगा तो स्पोरोफाइट नहीं बनेगा। सिंगल सेल्ड जाइगोट को ही हम स्पोरोफाइट मान लेते हैं। क्लियर? ज्यादातर एल्गी में हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल है, लेकिन आपके पास कुछ एग्जाम्पल थे जैसे कि एक्टोकार्पस केल्प, उसमें हमने आपने ये भी देखा था कि वो लाइफ साइकिल हैप्लोडिप्लॉन्टिक है। और डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल एक एल्गी है जिसका नाम है फ्यूकस। आप देखो अगला, अगला आपके पास एक और साइकिल है जिसे हम कह रहे हैं स्पोरोफिटिक। स्पोरोफिटिक मतलब फेज वाली साइकिल जिसे हम कहते हैं डिप्लॉन्टिक, और ज्यादातर टाइम देखो वो टू एन वाले फेज में गुजार रहा है, तो अगर ज्यादा टाइम वो डिप्लॉन्टिक मतलब स्पोरोफाइट में गुजारे तो ऐसी लाइफ साइकिल को हम डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल कहते हैं, और कम टाइम गुजार रहा है एन वाले में तो ऐसी लाइफ साइकिल आपको देखने को मिलेगी जिम्नो में और एनजीओ में। जिम्नो और एनजीओ में ये देखने को मिलेगा। आगे चलें, आगे चलने के बाद, आगे चलने के बाद आपके पास देखो बराबर बराबर का टाइम है। हमने कहा कि भाई लगभग टू एन भी बराबर टाइम के लिए है और एन भी बराबर टाइम के लिए, तो ऐसी लाइफ साइकिल को हम हैप्लोडिप्लॉन्टिक कहते हैं। अगर हैप्लॉइड फेज डोमिनेंट है तो वो होगा ब्रायोफाइट, और अगर डिप्लॉइड फेज डोमिनेंट है तो वो होगा टेरिडोफाइट। जैसे हम अगर इन जनरल बोले तो हैप्लोडिप्लॉन्टिक फेज जो होगी, हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल होगी ब्रायो के लिए, और डिप्लोहैप्लॉन्टिक बोले तो वो होगी आपके, आपके टेरिडोफाइट्स के लिए। तो आपको यहाँ तक ये था हमारे पास जो चैप्टर, हमने कोशिश की है कि इस टाइम में, थोड़े से टाइम में ही हम पूरे चैप्टर को एक बार रिकॉल करा दें, ठीक है। और इसके क्वेश्चन से आपके बचे हुए वो सारे डाउट्स भी एक साथ ही आ जाएँगे। बाकी हमें किसी तरीके की आपको कोई और प्रॉब्लम हो, कोई और क्वेश्चन समझना हो, कोई और लाइन ना समझ आ रही हो, वो मुझे कमेंट करके भेज दीजिएगा, मैं उन सारी लाइंस को भी कवर कर लूँगा, ठीक है बेटा। बाकी हम लोग सारी चीजें देख लेंगे और हम लोग आज का सेशन खत्म कर रहे हैं और कल हम लोग इसी plant kingdom के क्वेश्चन करेंगे, ठीक है बेटा। हमने कोशिश की है बेटा कि आपको वो सारी चीजें एक बार रिकॉल करा दें, ठीक है। अच्छा लगा हो तो बताइएगा, और अगर कोई भी अगर मतलब और कुछ अच्छा करना हो तो वो भी आप बताइएगा, ठीक है बेटा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टर्न पर, धन्यवाद, thank you बेटा, thank you very बेटा।